अगर आप भी SSC CGL mains की तैयारी करना चाहते हैं तो अभी ज्वाइन करें Rakesh Yadav Sir के फ्री मेंस के बैच को, जिसकी क्लासेस 15 सितंबर से maths by Rakesh Yadav sir YouTube channel पर शुरू हो चुकी है, जिसमें मैथ्स Rakesh Yadav Sir पढ़ाएंगे और रीजनिंग अरुण सर और english by Gopal Verma sir और जीएस यश रावत सर। और इसके साथ राकेश सर ने सीजीएल मेंस के लिए एक मैथ्स की बुक भी लॉन्च की है, जिसकी Free PDF आपको Rakesh Yadav sir WhatsApp Channel पर मिल जाएगी। और सिर्फ यही नहीं, अगर आपको मॉक टेस्ट लगाने हैं तो वो भी करियर will app पर इक्कीस रुपए में इक्कीस मॉक टेस्ट लॉन्च किए हैं। और जो स्टूडेंट इस सीरीज से जुड़कर सिलेक्शन लेता है तो उसे करियर will की तरफ से इक्कीस हजार रुपए का इनाम दिया जाएगा। तो अभी जुड़े maths by Rakesh Yadav sir YouTube channel पर और करें अपना सिलेक्शन पक्का।
नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है पढ़ने पढ़ाने की इस प्यार भरी महफिल में। मेरे बच्चों, आप सभी के लिए आज हम क्लास शुरू कर रहे हैं जिसमें हम idioms and phrases पर आप लोगों के लिए काम करेंगे। हमने केवल उन्हीं क्वेश्चंस को उठाया है जो मोस्ट रिपीटेड हैं और जो मेंस के लेवल पर आप लोगों को सबसे ज़्यादा मदद करेंगे, और ऐसे क्वेश्चन जिनमें आपको ज़्यादातर कंफ्यूजन की वजह से जिसमें आप टाइम वेस्ट ज़्यादा करेंगे। ठीक है, तो आज का ये जो सेशन है वो बेहतरीन होने वाला है। अगर आप लोगों को idioms and phrases prelims level के भी पढ़ने को नहीं मिले हैं, हो सकता है कोई कारण रहा हो, अगर आप फ्रेजल वर्ब्स को ठीक ढंग से नहीं पढ़ पाए हैं, तो मेरे प्यारे दोस्तों आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जरूर जाइएगा, इंग्लिश विद गोपाल वर्मा, वहां आप लोगों को फ्रेजल वर्ब्स की तीन क्लासेस मिलेंगी और टॉप फिफ्टी idioms and phrases के दो तीन लेक्चर्स आप लोगों को जरूर मिलेंगे। वोकैबुलरीज ऐसी चीज है जिसको कैटेगराइज करना बहुत चैलेंजिंग हो जाता है कि ये सिर्फ प्रीलिम्स में ही आ सकता है, ये मेंस में भी आ सकता है या दोनों में आ सकता है। तो मेरा आप सभी बच्चों को एक छोटा सा सजेशन है, जब भी आपको खाली टाइम मिले, जब भी आपकी मेंस की क्लास आपको ना मिले, चुपचाप से English with Gopal Verma YouTube channel पर जाइएगा, वहां आप लोगों के लिए टॉप फिफ्टी टॉप हंड्रेड नाम की सीरीज आप लोगों को दी जा रही है, वो आप लोगों को बहुत ज्यादा मदद करने वाला है। तो चलिए खैर दोस्तों, आज शुरू करते हैं आप सभी के साथ idioms and phrases की एक खूबसूरत बात। चलिए बच्चों, पहले सवाल पर काम करते हैं। लिखा है हमारे सामने, I was unable to solve the geometry question myself, so I have asked my teacher to help me out. C H S L mains की परीक्षा से सवाल उठाया गया है। आपको इस सेंटेंस के अनुसार इडियम चुनना है कि कौन सा इडियमेटिक एक्सप्रेशन इस बात को जस्टिफाई करता है। आप क्वेश्चन नहीं कर पाए, आपने टीचर से हेल्प ली है, किस लिए? You can't always get what you want, जो आप चाहते हैं वो हमेशा आपको नहीं मिलता, इस बात का तो कोई सार्थक अर्थ नहीं है। ठीक है बच्चे, आगे हमारे सामने लिखा हुआ है two heads are better than one. जब एक इंसान के साथ एक नहीं दो दिमाग लगाएंगे तो हल निकालना आसान होगा, संभावना है इसकी। When the going gets tough, tough gets going. अगर आपके हालात मुश्किल हो जाएं तो आप लोगों को भी थोड़ा कठिन होना पड़ेगा ताकि हालातों को आसानी से, सर ये तो जिंदगी के चैलेंजेस की बात यहाँ पर कही गई है।
Two wrongs don't make a right, अगर दो लोग गलत हैं तो आपस में दो लोग गलत होकर सही कभी नहीं कर सकते, तो ये नहीं, तो करेक्ट आंसर हमारे लिए बी फॉर बॉम्बे ही बचता है। आइए दोस्तों अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। लिखा है हमारे सामने इन हॉट वाटर, आपको इसका मीनिंग बताना है कौन से लिखे वाक्य में ये जस्टिफाइड है। इन हॉट वाटर का मतलब होता है जब आप ट्रबल में हैं, जब आप मुसीबत में हैं। इसका मतलब निकल कर आता है टू बी इन ट्रबल, जब आप कठिनाई में हैं, ट्रबल में हैं, मुसीबत में हैं। तो भैया आपके हिसाब से सेंटेंस को देखते हैं। The chef added spices to the dish to enhance its flavour and make it more delicious. इसका कोई लेना देना सेंटेंस के अनुसार ठीक नहीं है। The children enjoyed playing in the pool on a hot summer day, बिल्कुल भी नहीं sir. After accidentally breaking the valuable vase, Sarah found herself in trouble with her parents. Trouble की ही बात कही गई है, आंसर बन सकता है। The company face challenges due to the economic downturn but managed to. Sir manage करने की कोई बात नहीं है, ट्रबल्ड सिचुएशन में ही रहना इसका करेक्ट आंसर बनता है। आइए बच्चों के लिए क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Rajat irritated the street dog so much that it was about to bite him. उसने इरिटेट किया, परेशान किया, नेगेटिव। स्ट्रीट डॉग को इतना ज्यादा कर दिया परेशान कि वो उसको काटने ही वाला था। नेगेटिव सेंस का मीनिंग जनरेट करना है। If you can't beat them join them, अगर आप उन्हें हरा नहीं सकते तो आप उनमें शामिल हो जाओ, ठीक है। तो यहाँ पर तो इसकी बात नहीं होगी। If it ain't broke don't fix it, अगर कोई चीज़ टूटी हुई नहीं है तो आप उसे बदलो नहीं। इसका मतलब क्या हुआ, अगर कोई चीज़ चल रही है तो उसे रिपेयर करने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर सी ऑप्शन कहता है if you want something done right you have to do it yourself. अगर कोई चीज़ आप ठीक करना चाहते हैं तो उसे आप अपने आप से करें तो जल्दी ठीक हो जाएगा, ठीक है जी। ये हो सकता था आंसर, लेकिन यहाँ हमारे पास इसका जस्टिफिकेशन नहीं है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, ठीक है ना। कोई चीज़ खुद करना चाहते हो तभी वो सही हो सकता है। If you play with fire you will get burned, तो यहाँ पर बात अपनी जगह सही है, आग से खेलोगे जल जाओगे। सर डॉग्स को आपने इरिटेट कर दिया वो काटेंगे, मीनिंग जस्टिफाइड है। आइए बच्चे क्वेश्चन की काम करते हैं। बात क्या है भाई, कीप your chin up, यानी कि एक इंसान अगर अपनी चिन को अप करता है तो इसका मतलब हमें क्या समझ में आता है, कोई भी इंसान अगर अपनी चिन को अप करता है तो इसका मतलब है कि कोई भी इंसान कितने भी बुरे हालात क्यों ना हो लेकिन उसका सिर नहीं झुकता। सिर झुकने का मतलब हमें समझ आता है कि वो इंसान किसी भी हालात में झुकता नहीं है क्योंकि उसने ऐसा अपमानजनक कोई काम किया नहीं है, ठीक है जी। तो इसका मतलब क्या होता है, टू रिमेन पॉजिटिव, ठीक है ना। इसका मतलब हमें क्या समझ में आता है, रिमेन पॉजिटिव, ठीक है ना। पॉजिटिव के साथ साथ आप इसको अपराइट भी कह सकते हैं कि गर्व से आप अपना सिर ऊंचा रखते हैं।
The students diligently completed their homework assignments before the deadline. उन्होंने बड़ी मेहनत से अपना काम पूरा किया है, तो इसका मतलब उन्होंने पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिखा दिया है। <coughs> डिस्पाइट फेसिंग सेटबैक्स, बहुत सारे बुरे हालात देख के, she remained positive and determined to achieve her goals. इससे ज़्यादा अच्छा मीनिंग यहाँ हमें देखने को मिल रहा है कि बहुत सारे सेटबैक भले ही उसे मिले, मुसीबतें बहुत सारी मिली, लेकिन फिर भी वो इंसान पॉजिटिव रहा और अपनी काम की तरफ बढ़ता रहा। The hiker enjoyed the breathtaking view from the mountain top. Hiking, hiker होता है जो पहाड़ चढ़ता है, ठीक है जी। Taking in the natural beauty, कोई सेंस नहीं है। द साइंटिस्ट कंडक्टेड एक्सपेरिमेंट्स, वैज्ञानिकों ने एक्सपेरिमेंट किए, गैदर किया है, इकट्ठा किया है data to support his research hypothesis. Sir इसकी कोई सेंस नहीं है। सबसे बेहतरीन आंसर यहाँ पर यही है कि बहुत सारी मुसीबतें देखने के बावजूद वो इंसान पॉजिटिव रहा और अपने गोल को अचीव करके ही माना। आइए दोस्तों क्वेश्चन फाइव की तरफ चलते हैं। <clears throat> The sales person for the project offered a sneak peek of the project as we expressed our interest in the area and amenities. Amenities का मतलब होता है बच्चों फैसिलिटीज, ठीक है बच्चे। तो ऑप्शंस की अगर हम बात कर रहे हैं, getting a preview of something, to try something new, sending a brief letter, to be in a winning position. देखिए बच्चों, अगर इस लिखी हुई बात का हम अर्थ समझने की कोशिश करते हैं, स्नीक का मतलब होता है चोरी चोरी, ठीक है ना। स्नीक का मतलब होता है चोरी चोरी, और पीक का मतलब होता है अ सीक्रेट लुक। आप लोगों के साथ कभी ऐसा हुआ होगा जब आप घर पर होंगे और आपसे कोई चीज खराब हो गई हो, नुकसान हो गया हो, तो जब नुकसान होता है तो आप अपने भाई या बहन की तरफ नजरों ही नजरों में देखकर ये कह देते हैं कि हम्म, किसी को मत पता चलने देना। स्नीक पीक का मतलब होता है, ठीक है ना। अब अगर इस स्नीक पीक की अगर हम बात कर रहे हैं दोनों का, तो इन दोनों का अर्थ निकल कर आता है टू गेट अ ग्लैंस, किसी की नजरों का एक छोटा सा झलक आपको मिलता है, ठीक है ना। सेल्स पर्सन ने जो प्रोजेक्ट के लिए अपॉइंटेड था उसने ऑफर किया <clears throat> कि एक बार आप देख लीजिएगा प्रोजेक्ट कैसा है, as we expressed our interest, क्योंकि हमने अपना इंटरेस्ट उस एरिया और एमिनिटीज में दिखाया, तो उसने पूरे प्रोजेक्ट पर एक झलक हमारी डलवाई। तो क्या कहना सेंसिबल है, यही हमारे सामने आंसर बेहतर बनता है बच्चों, ठीक है जी, ठीक है ना। टू ट्राई समथिंग न्यू, कोई नई चीज़ तलाश करना, खोज करना या काम करना या ट्राई करना या फिर उस चीज़ को एक बार एक्सपेरिमेंट करके देखना। सेंडिंग अ ब्रीफ लेटर, संक्षिप्त लेटर भेजना। To be in a winning position, जीत की अवस्था में होना। बेहतर आंसर ए फॉर एप्पल के अलावा कुछ और नहीं। आइए बच्चों अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल है हमारे सामने, bring to book. Sir book के अंदर क्या लिखा हुआ मिलता है? बुक के अंदर लिखा हुआ मिलता है रूल या फिर हम जिसे कहते हैं फैक्ट्स। तो रूल या फैक्ट्स की ओर लेकर आना is called bring to book and that is called punish someone, किसी को पनिश करना।
Teach someone, calm someone, support someone. तो आप कहेंगे सर जब रूल्स की तरफ किसी इंसान को पकड़ के वापस लेकर आएंगे तो उसको पनिशमेंट ही हम दे रहे हैं, उसको इस बात का एहसास दिला रहे हैं कि देख बेटा नियम ये है और तू ये काम कर रहा है, तो इसीलिए हम क्या कर रहे हैं, उसको पनिश कर रहे हैं। ठीक है जी, चलिए बच्चों अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। बैड ब्लड, बैड ब्लड का मतलब क्या होता है? देखो blood is related to relation, ठीक है ना जी, blood is related to relation, और इसका मतलब हमें समझ में आता है क्योंकि खून से ही तो सारी शरीर चलता है भाई, है ना। तब अगर ब्लड को हम कहें तो एक काइंड ऑफ रिलेशन, ठीक है ना, और जहां रिलेशन खराब हो जाए वहां पर हमें क्या समझ में आया? आप कहेंगे गुरुजी जहां रिलेशन खराब हो गया है वहां फीलिंग ऑफ ब्रदरहुड तो आ नहीं सकती, पुअर ब्लड सर्कुलेशन, बायोलॉजी पढ़ नहीं रहे हैं, फैमिली ऑफ इल रेप्यूट, जिसकी रेपुटेशन खराब है वो फैमिली नहीं सर। आप कहेंगे सर यहाँ अनफ्रेंडली बातचीत हमारे सामने आती है, तो ए फॉर एप्पल इसके लिए करेक्ट आंसर बनता है। स्प्लिट वंस साइड्स, ये एक सवाल है जो सीपीओ मेंस में हमसे पूछा गया है। जब इसकी हम बात कर रहे हैं तो स्प्लिट वंस साइड्स, तो इसका मतलब क्या हुआ, कोई भी इंसान है, कोई भी चीज है, कोई भी स्थिति है, उसके स्प्लिट का मतलब उसके दो हिस्से अलग-अलग हो गए। जब मेरे बच्चों दो अलग-अलग हिस्से हो गए तो इसका मतलब क्या हो गया सर, अंडरगो सर्जरी नहीं, स्क्रीम इन पेन चीखना चिल्लाना दर्द में नहीं, एक्सट्रीमली खुश हो जाना, अरे नहीं सर नेगेटिव मीनिंग है, तो आप क्या कहेंगे, मीट विद एन एक्सीडेंट, ठीक है जी, करेक्ट है। <clears throat> यानी कि जिसे हम कहते हैं दुर्घटना का शिकार हो जाना। आइए दोस्तों अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल कहता है अ मेयर्स नेस्ट, ठीक है जी, आप हॉर्स को तो जानते ही हैं, हम्म, हॉर्स की पत्नी का नाम होता है भाई मेयर, ठीक है, फाइन। अ मेयर्स नेस्ट, आप कहोगे सर ये चीज़ तो थोड़ी सी सिचुएशन ठीक नहीं समझ में आ रही है कि अगर मैं हॉर्स की वाइफ यानी कि घोड़ी की अगर बात कर रहा हूँ तो वो नेस्ट में कैसे समा सकता है, यानी कि ये तो अपने आप में हमारे लिए क्या हो गई, कंफ्यूजन तैयार हो गई है ना, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है, तो आ कंफ्यूज्ड सिचुएशन ही हम इसे कहेंगे। अरे हाँ है ना, रिफ्रेशिंग सिचुएशन, रिफ्रेशिंग का मतलब जो फ्रेश कर दे आपके माइंड को, नई सिचुएशन नहीं, फैमिलियर जिसको आप परिचित हैं, तो बेटा करेक्ट आंसर इसके लिए हमारे सामने बनता है डी फॉर दिल्ली, ठीक है। आइए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, रॉक द बोट। सर किसी भी सिचुएशन को ध्यान से समझने के लिए उसका थोड़ा सा चित्र बनाएं, ज्यादा अच्छे से समझ आएगा। अब अगर हमारे सामने ये एक बोट है, ठीक है ना जी, अगर ये स्टिल वाटर में है, समझिएगा ध्यान से, अगर ये स्टिल वाटर में है, शांत पानी में है, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अरे हाँ ना, जब हम इसके साथ आर ओ सी के को जोड़ देते हैं तो रोक का मतलब होता है हिलाना।
ठीक है जी, इसका मतलब हुआ क्या, हिलाना। भाई आपके घर पर एक छोटे बच्चे का पालना है, ठीक है जी, आपके घर पर एक छोटे बच्चे का पालना है जिसमें छोटे बच्चे को भाई आराम से बांधकर सुला दिया जाता है। ऐसे नहीं सोएगा भाई। जब आप इसको टू एंड फ्रो, जब आप इसको टू एंड फ्रो खेलेंगे केवल तभी संभव है कि वह बच्चा सो पाएगा। तो इस रोक का मतलब होता है हिलाना, ठीक है ना जी। अब रोक द बोट का मतलब क्या हुआ, बोट अपने आप में स्टेबल है, शांत है, बिल्कुल स्टेबल हो गया। आप इसको अगर हिला देंगे तो क्या कर देंगे सर, आप किसी को इरिटेट कर देंगे, पेस्टर कर देंगे, किसी को परेशान कर देंगे, ठीक है ना जी। अरे हाँ है ना। इसका मतलब क्या होता है, जब आप किसी इंसान को बहुत बुरी तरह से क्या कर देंगे, परेशान कर देंगे। तो इसको बताने के लिए तो हमें कहता है get under the skin, get under the skin, ठीक है ना जी। सर ये तो नहीं होगा। डिस्टर्ब अ स्टेबल सिचुएशन, किसी स्टेबल सिचुएशन को डिस्टर्ब कर देना, ये बात आप अपनी जगह बिल्कुल सही कह रहे हैं सर, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओवरकम अ डिफिकल्ट सिचुएशन, मतलब मुसीबत भरी किसी सिचुएशन पर काबू पाना, ठीक है ना सर। ओवरकम का मतलब होता है काबू पाना, कंट्रोल करना, ये नहीं है सर, यहाँ तो आप स्थिति को हिला रहे हो। डाइवर्ट समवन्स अटेंशन, किसी का ध्यान भंग करना, नहीं सर। करेक्ट आंसर यहाँ पर एक ही हमारे सामने बनता है, दैट्स सी फॉर चाइना। आइए बच्चा पार्टी अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल हमारे सामने क्या कहता है, have your heart in your mouth. ठीक है जी, ध्यान से समझने की कोशिश करना। दो चीजें हैं जो एक इंसान को कंट्रोल करती हैं, एक हेड और एक हार्ट, ठीक है ना। आपके बहुत सारे ऐसे जान पहचान के दोस्त साथी होंगे जो अक्सर ये कहते हैं यार मेरा दिल टूट गया। अगर बायोलॉजिकली ये दिल टूट जाए ना तो वो इंसान एक पल भी सांस ना ले पाए। कभी एहसास किया इस बात का? सर दिल टूटने का मतलब होता है एक ऐसी सिचुएशन, एक ऐसी अवस्था जहां पर किसी भी इंसान के सारे जो इमोशंस है ना वो सारे के सारे बिखर गए। मैं आपको थोड़ा बाइबलिकल इसका आंसर देता हूं। अगर आप हार्ट को लिटरेचर में ढूंढेंगे ना तो heart is the seat of all the beautiful emotions. Heart एक ऐसी जगह है, एक ऐसी सीट है जहां सारे के सारे आप लोगों के इमोशंस बैठते हैं, ठीक है। और अगर आपका हार्ट ब्रेक हो जाता है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो सीट है ना ये ब्रेक हो गई, और इसके टूटने की वजह से जो भी इमोशंस इस सीट पर आपने संजो के रखे थे वो सारे के सारे स्पिल हो गए, बिखर गए, ठीक है जी। तो हार्ट का डायरेक्टली इनवर्सली मीनिंग किससे रिलेटेड हो गया बेटा, इमोशन से रिलेटेड हो गया। हेड का रिलेटेड अगर हम मीनिंग समझें तो ये सिर्फ लॉजिक्स पर काम करता है, यानी कि ये सिर्फ लॉजिक्स के अलावा इसका कोई और लेना देना नहीं है, ठीक है ना जी। इसलिए दो तरह के इंसान हैं, अगर एक इंसान दिल से काम करता है वो इमोशनल होगा, एक इंसान जो दिमाग से काम करता है वो तार्किक होगा, उसका इमोशन से कोई लेना देना नहीं है। आप अपनी लव मैरिज के लिए पेरेंट्स के साथ लड़ रहे हैं, पेरेंट्स अगर नहीं मान रहे इसका मतलब वो अपने दिमाग से काम कर रहे हैं। आप कोर्ट अपनी जो भी शादी के लिए लड़ रहे हैं, आप हार्ट से काम कर रहे हैं। क्यों? आप इमोशन से काम कर रहे हैं। अब यहाँ कहा गया है have your heart in your mouth. आप अपने हार्ट को कहाँ लेकर चले गए भाई? माउथ में लेकर चले गए। तो इसका मतलब क्या हुआ? जो भी आपके दिल में है वो आपकी जबान पर है, हाँ है ना। और किसी भी इंसान का जो दिल है वो क्या होता है? अरे इमोशंस अगर हैं तो इंसान बड़ा कमजोर होता है, समझ रहे हैं? जो इंसान इमोशनल होता है वो बड़ा कमजोर होता है। जब कमजोर की स्थिति आ जाती है तो सर वर्स एंड वर्स की बात तो नहीं करेंगे। टू बी एक्सट्रीमली फ्राइटेंड, बिल्कुल यही आंसर हो सकता है। जेलस होने की बात नहीं, behave in a foolish manner नहीं सर, ठीक है ना। यानी कि अगर दिल किसी इंसान की जबान पर आ जाए तो वो इंसान बड़ा बेसलेस हो जाता है, घबरा जाता है, उसके सामने कोई भी ऐसी सिचुएशन आती है तो वो कंट्रोल से बाहर हो सकता है। ठीक है जी, ये बहुत अच्छा सवाल था, कंफ्यूजन बहुत प्यारी है इसमें, और ये छोटी ट्रिक याद रख लोगे फिर क्वेश्चन मुश्किल नहीं है बाबू। क्वेश्चन 12 पर काम करते हैं। यहाँ लिखा है 40 विंक्स, ठीक है ना जी। आप ध्यान से समझने की कोशिश करना। <clears throat> वह आँख मार रही है, ठीक है ना जी। ये मैंने गाना सुना था कुछ दिनों पहले, हो लड़की आँख मारे, तो उसके आधार पर मैंने यहाँ लिखा वह आँख मार रही है। तो अब आँख मारने का मतलब ये नहीं है कि उस इंसान ने अपनी आँख निकाली, निकाल के बाहर और फेंक के मार दी, not that ways guys, ये उस तरीके से काम नहीं करेगा। यहाँ पर वह आँख मार रही है तो आप इसे कहेंगे she is winking, ठीक है ना। पलक झपकना ही आँख मारना है और इस पलक झपकने को ही हम विंक कहते हैं। अब यहाँ लिखा है 40 विंक्स, यहाँ पर संख्या नहीं बताई, यहाँ 40 टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है, इतनी देर तक आपने पलक झपकी रखी, तो इसका मतलब क्या हुआ? नींद की तो बात हो गई, लॉन्ग लीव है नहीं, सीक्रेट सिग्नल नहीं, शॉर्ट या deep sleep, sir deep sleep कहोगे तो 40 से संख्या नहीं गिनी जा सकती, तो दोस्त इसीलिए हम डीप स्लीप को हटाकर शॉर्ट स्लीप करें, करेक्ट आंसर मार्क करेंगे। ठीक है भाई, ठीक है भाई। क्वेश्चन 13 पर आ जाए। Cut from the same cloth, यानी कि सेम कपड़े से ही किसी चीज को निकाल के लाना। तो cut from the same cloth का मतलब क्या होता है? कोई भी ऐसी चीज जिसका हमने सिमिलर एटीट्यूड या सिमिलर एक्सपीरियंस किसी और के अंदर देखा है, यानी कि इसके अंदर हमें सेम की वजह से सिमिलर चाहिएगा, है ना। Belong to the same family, same family हो सकता है। शेयर रिसोर्सेज बिल्कुल भी नहीं। Come from the same source, same source से निकल कर आना, सोर्स सेम तो बेटा फिर belong to the same family, इन दोनों में तो सिमिलरिटी है, अलग नहीं है। लेकिन हम अगर कहें तो ये वाली बात इसका सटीक आंसर हमें देती है। ठीक है जी, क्या चीज? To be of a similar nature, यानी कि जब दो इंसानों की एक जैसी प्रकृति होती है, ठीक है ना, इसी को हिंदी में आप कहते हैं एक ही मिट्टी से बने हुए, ठीक है ना, इसी को हम कहते हैं एक ही मिट्टी से बने हुए, यानी कि दोनों की प्रकृति एक जैसी है। करेक्ट है बेटा, फाइन, ओके। अच्छा, ये जो लिखा है ना to come from the same source, इसका मतलब हमें समझना है। अगर हम इसका मीनिंग देखने की कोशिश करते हैं तो इसका मतलब निकल कर आता है stem from the same, stem from the same root, यानी कि एक ही जड़ से निकला हुआ तना, ठीक है जी, ये इसका अर्थ है। करेक्ट है बेटा, फाइन। अच्छा, अगर आप यहाँ कहते हैं टू शेयर रिसोर्सेज, तो इसको हम अगर अंग्रेजी में कहें तो इसका मतलब होता है क्या? पूल रिसोर्सेज, पूल रिसोर्सेज। यहां लिखा है belong to the same family, belong to the same family का मतलब हमें क्या समझ में आता है? ब्लड टाइज, ब्लड टाइज, खून के जो रिश्ते होते हैं। करेक्ट हो गया, सभी बता दिए मैंने आपको करेक्ट आंसर भी। चलिए दोस्तों अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, लूज योर मार्बल्स। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, lose your marbles. Lose your marbles, marbles का मतलब क्या होता? कंचे। और कंचे अपने आप में क्या होते हैं? काफी इंपॉर्टेंट खेल के ऑब्जेक्ट्स माने जाते थे हमारे बचपन में, ठीक है ना, कंचे जिसे हम कहते हैं। और इन्हीं को अगर आप हार जाते हैं तो कैसा फील करेंगे? हार जाते हैं तो क्या रिस्पेक्ट खो दी? सर रिस्पेक्ट खोने का तो सेंस नहीं है, नर्वस होना सेंस नहीं है, किसी अपॉर्चुनिटी आप कहेंगे सर पागल हो जाना। आप कंचे हारते हैं तो कैसे हो जाते हैं? पागल हो जाते हैं। करेक्ट है, है ना। तो इसी को हम कहते हैं जब हमारी क्या है, lose one's mind, lose one's mind, जब एक इंसान का काबू खो जाता है कि भाई साहब अब तो नहीं छोड़ेंगे, ठीक है ना जी। अच्छा, यहां लिखा है miss an opportunity is called miss the boat, ठीक है ना। इसका मतलब हो गया क्या मेरे बेटा? मिस द बोट, यानी कि मौके से एक नाव आई थी वो भी चलेगी। सिचुएशन को समझिएगा, मान लीजिए एक आइलैंड है, ठीक है जी, मान लीजिए कि आइलैंड है, एक इंसान यहाँ बैठा हुआ है आराम से, ठीक है, फाइन, एक इंसान यहाँ पर बैठा हुआ है आराम से, ठीक है, तन्हा, और वो इंतजार कर रहा है कि कोई आए और इसे बेचारे को घर लेकर चला जाए। और बहुत दूर उसने एक बोट देखी भाई साहब, बहुत दूर उसने बोट देखी, तब तक इसकी आंख लग गई, ये बोट जाती हुई इसे दिखाई दी, तब इसने उठा के खूब आवाजें लगाई, कोई सुनाई नहीं दे रहा। तो या क्या हुआ भाई, he missed the boat. Correct हो गया, है ना, बात समझ गए। बी नर्वस का मतलब हमें समझ में आता है get the feet cold, cold feet लिख लीजिएगा, तो इसका मतलब क्या हुआ, पैर ठंडे हो गए भाई साहब, घबरा गया बेचारा, अरे हाँ है ना। और लूज रिस्पेक्ट का मतलब होता है लूज फेस, यानी कि एक इंसान जब अपने चेहरे की वैल्यू खत्म कर देता है। तो करेक्ट आंसर हमारे सामने बनता है गो इनसेन। ठीक है बच्चे, करेक्ट है, फाइन। आइए बच्चों अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। सवाल है बाइट द बुलेट। बहुत बार परीक्षा ने पूछा है बेटा, बाइट द बुलेट, बुलेट को बाइट करना। अब सर बुलेट क्या है? बुलेट अपने आप में गोली है, ठीक है जी। गोली को चबाने का मतलब क्या होता है? आप इस चीज को मंगल पांडे से भी जोड़ सकते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो मूल कारण माना जाता है हमारे इतिहास में, तो क्या हुआ था वहां आपको याद हो? आपको याद है कि मंगल पांडे उन बुलेट्स को यूज करने से मना कर रहा था जिसमें सुअर की चर्बी लगती थी या ऐसा ही कोई कारण था, तो वो अपने धर्म के विरुद्ध माना और उसने उस चीज के खिलाफ म्यूटिनी कर दी। ठीक है, तो बाइट द बुलेट का मतलब क्या होता है? कोई भी ऐसी चीज जो बड़ी मुश्किल है जिसे सहन नहीं किया जा सकता। ठीक है जी, तो भाई ये तो हो गया इसका meaning. Fine, endure difficulty with courage, सहन करना। एंड्योर का मतलब होता है सहन करना, एंड्योर द डिफिकल्टी, जो कठिनाई है उसको एंड्योर करना, endure the difficulty with courage, साहस के साथ। ठीक है बेटा, अब आपको इन लिखे सेंटेंसेस में इसका मीनिंग जस्टिफाई बताना है। Children played in the park on a sunny day, बिल्कुल नहीं सर, सनी डे का मतलब होता है खुशनुमा दिन। Despite the pain Sara decided to go ahead with the, uh, क्या लिखा है, सर्जरी। माफ कीजिएगा मेरे बच्चों, यहाँ पर सर्जरी है। ठीक है, आगे लिखा है क्या हमारे सामने, रुको जल्दबाजी में आंसर मार्क कर दिया भाई। ठीक है, क्वेश्चन देखने की कोशिश करते हैं। The chef prepared a delicious meal for the guest, ठीक है, बिल्कुल नहीं होगा। Jack and Jill went up the hill to fetch a pail of water. Pail का मतलब होता है लकड़ी की बनी हुई बाल्टी, ठीक है ना जी। पहाड़ों में आप जाओगे तो लकड़ी की बाल्टियां होती हैं छोटी छोटी, उसे हम पेल कहते हैं। ठीक है जी, तो आंसर यहीं पर है कि उसकी पेन होने के बावजूद सारा ने फिर भी सोचा कि सर्जरी वो करवाएगी। And this is the meaning of the given question. आइए मेरे दोस्तों अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। सेलेक्ट करना है मोस्ट अप्रोप्रिएट ईडियम जो इसका आंसर मीनिंग बनाता है। डिस्पाइट का मतलब होता है बेटा के बावजूद। प्रेपोजिशन में आप लोगों को ये चीज समझाई गई है। डिस्पाइट का मतलब होता है क्या, इन स्पाइट ऑफ, के बावजूद। डिस्पाइट देयर डिफरेंसेस, आपस में जो भेदभाव है विचारों के, the two politicians decided to blank and work together for the greater good. उन्होंने क्या किया, झगड़े को मिटाकर आपस में अच्छे भले के लिए काम किया। अब पहले ब्लो ऑफ स्टीम की अगर हम बात करते हैं, ब्लो ऑफ स्टीम का मतलब होता है टू रिलीज टेंशन, टेंशन को खत्म कर देना।
टू रिलीज टेंशन, जो तनाव है उसको खत्म कर देना। हटाओ भाई। Bark up the wrong tree, bark up the wrong tree का मतलब क्या होता है? किसी चीज को करने की आपकी अप्रोच गलत है, इसी को हम कहते हैं रोंग अप्रोच। इसी को हम कहते हैं बाबू क्या? Wrong approach. Burn the midnight oil, आप कहेंगे सारी सारी रात पढ़ाई करना, सारी सारी रात मेहनत करना, इसी को अगर हम सामान्य भाषा में कहें तो वर्क लेट, देर तक काम करना। तो बरी द हैचेट, हैचेट अपने आप में एक छोटी कटार होती है भाई, ठीक है ना, छोटी कटार होती है, उसको आपने क्या कर दिया? दफन कर दिया। इसका मतलब क्या हो गया? लड़ाई लड़ाई माफ करो, साफ करो, ठीक है ना। That means make peace, that means make peace. Hence the correct answer goes with bury the hatchet. आइए बच्चा पार्टी अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही प्यारा है, समझते हैं। The officer asked his subordinates, officer ने अपने अधीनस्थ अधिकारियों से पूछा, टू कीप हिम पोस्टेड, ठीक है जी, of the work place development, जो यहाँ काम की स्थान पर जो डेवलपमेंट हो रहे हैं उसके बारे में उसे पोस्टेड का मतलब आप समझने की कोशिश कीजिएगा, अपडेटेड, ठीक है ना, उसको जानकारी देते रहना। <clears throat> अब मेरे भैया यहाँ क्या लिखा है, मेंटेन सीक्रेसी। हम्म, मेंटेन सीक्रेसी की अगर हम बात कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या होता है, कीप अंडर रैप्स। इसके लिए ईडियम अगर हम समझें तो क्या हो गया, कीप अंडर रैप्स, ठीक है जी। अब जैसे जैसे मैं आगे आप लोगों के साथ बढ़ता जाऊंगा, मैं हर एक ऑप्शन का जिसमें मीनिंग लिखा होगा मैं उसकी ईडियम आपको बताता चलूंगा, ताकि आपकी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी अच्छी खूबसूरत बनी रहे, ठीक है जी। Send letters by post, sir send letters by post का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब होता है ड्रॉप अ लाइन, इसका मतलब होता है ड्रॉप अ लाइन, ठीक है ना, किसी को तार भेजना। Keep sharing the latest information, यही इस लिखे हुए सवाल का करेक्ट आंसर है, किसी को अपडेटेड रखना। Not disturb him in matters, तो इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब है माइंड वंस ओन बिजनेस। इसका मतलब क्या हो गया? Mind one's own business. Correct हो गया मेरे बच्चों, फाइन। अच्छा सवाल था, करेक्ट आंसर भी मिल गया, बाकी सभी की जानकारी भी हमें मिल गई। आइए बच्चों क्वेश्चन 18 के परिवार से मिलते हैं। The team members seem to be running around in circles, ठीक है ना जी, रनिंग अराउंड। बाबू इस अराउंड को अगर मैं आपको समझा दूं ना तो आपका दिल खुश हो जाएगा। इसका मतलब होता है हेयर एंड there, इधर उधर, ठीक है ना जी, यानी कि सर्कल्स में इधर उधर भटकने का काम यहाँ पर कहा गया है, ठीक है। टू बी एक्सट्रीमली सक्सेसफुल, तो टू बी एक्सट्रीमली सक्सेसफुल का मतलब क्या होता है? हिट द जैकपॉट। इसका अर्थ, ये किस ईडियम का अर्थ है? हिट द जैकपॉट का ये अर्थ है।
ठीक है ना जी, यानी कि कोई चीज़ पा लेना, जैकपॉट जीत लेना, ठीक है। Hardly any time to breathe, इसका मतलब हम क्या कहते हैं? इसका मतलब है रन अगेंस्ट टाइम। इसका मतलब है क्या? रन अगेंस्ट टाइम। समय है ही नहीं, है ना, समय है नहीं तो समय के खिलाफ समय की दौड़ करना, समझ रहे हैं? हर कोई तैयारी करने वाला बच्चा इस बात को बहुत अच्छे से जानता है। अगर मान लीजिए किसी इंसान का पेपर पाँच दिन के बाद है, पाँच दिन के बाद अगर किसी इंसान का पेपर है तो वो तैयारी कैसे करेगा, पढ़ाई कैसे करेगा? सर पाँच दिन की तैयारी मतलब जो पूरे पाँच महीने की तैयारी वो पाँच दिन में करेगा। He is running against the time. ठीक है बच्चे, to be very active but with few results, ठीक है ना, यानी कि काम तो करते फिर रहे हैं, परिणाम कुछ नहीं, यही इसका सही आंसर है बच्चे। Very dynamic and hard working. Dynamic का मतलब होता है जो आसानी से काम करे और जो एकदम से अपने हालात के अनुसार अपने आप को परिवर्तन कर ले, तो इसका मतलब होता है टू गो फुल स्टीम, ठीक है ना। इसका अर्थ क्या होता है भाई, मतलब किस ईडियम का अर्थ है ये टू गो फुल स्टीम। अब आप कहोगे सर यहाँ स्टीम है या स्ट्रीम होना चाहिए, मैं आपको समझाता हूँ, मैं आपको समझाता हूँ सर। औद्योगिक क्रांति का जो मेन कारण है ना, वो है भाप का इंजन, वो है भाप का इंजन। भाप का इंजन का मतलब क्या हुआ? कंबशन के लिए कोयले का प्रयोग किया गया, ठीक है ना जी। कोयले को पानी के मतलब कोयले को जब जलाया जाता पानी भाप बनता था और उस भाप की वजह से क्या है, मोमेंटम पैदा होता था मशीन में। तो भाई यहाँ क्या कह दिया, गो फुल स्टीम, पूरी स्टीम खोल दो, इसका मतलब अपनी स्पीड बढ़ा दो, स्पीड बढ़ा दो तो आप डायनामिक और हार्ड वर्किंग हो गए। ठीक है बच्चे, हर एक ईडियम को याद करने का ऐसा खूबसूरत माहौल केवल योयो गोपाल वर्मा के साथ मिल सकता है। ठीक है, जस्ट किडिंग मेरे बच्चों। वैसे आप लोग सच में बहुत मेहनत करते हैं, ठीक है ना, आप लोग सच में बहुत मेहनत करते हैं, ठीक है। अभी कुछ दिन पहले एक बच्चे ने मेरे पास मैसेज भेजा, किसी दिन मेंस की क्लास आप लोगों को नहीं मिली, उस बच्चे ने अथॉरिटेटिवली मतलब बिल्कुल आधिकारिक रूप से मुझे कहा कि सर अगर क्लास नहीं डालनी होती है तो पहले इन्फॉर्म कर दिया करो, मैं आपके लिए पढ़ाई के लिए कमिटेड हूँ, मैं कहीं और नहीं पढ़ रहा हूँ, मैं सिर्फ आपकी क्लास पढ़ रहा हूँ। आप विश्वास करेंगे उस बच्चे को सुबह पाँच बजे मैंने उसका मैसेज देखा और मेरे चेहरे पर एक छोटी सी मुस्कुराहट आई कि गोपाल वर्मा सर कुछ कमाया है या नहीं कमाया इससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हमारे बच्चों का विश्वास हमारे ऊपर जो हमने कमाया है ना, उसकी बराबरी कहीं नहीं है। आप समझिएगा कि एहसास है जो सिलेक्शन के लिए आपकी जिद बनता है। आप जब हाथ पकड़ के कहते हैं ना पढ़ाओ सर, समझ रहे हैं? इन्हीं क्लासेस को मैं लाइव क्लासेस में भी ले सकता था, लेकिन समस्या क्या होती, लाइव क्लासेस में बच्चे कमेंट्स में इतने एक्टिव हो जाते हैं कि वो कंटेंट की इज्जत नहीं कर पाते। माफ़ कीजिएगा, इसको बिल्कुल माइंड नहीं करना। आप जैसे भी पढ़ें अच्छे से पढ़ें, हमारा एक ही उसूल है, लेकिन अगर कंटेंट आपको सटीक मिल जाए आपका सिलेक्शन फिर निश्चित हो जाता है। तो बड़ा अच्छा लगा उस बच्चे का यह प्यार हमारे लिए। क्वेश्चन 19 है एचिलिस हील, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार परीक्षा ये आपसे पूछती ही रहती है भाई, ठीक है ना जी। अब एचिलिस हील के पीछे एक छोटी सी कहानी है। एचिलिस नाम का एक छोटा सा जब मतलब राजा पैदा हुआ, जब मतलब छोटा बच्चा था, तो उसको अमर बनाने के लिए एक बहुत ही बड़े से बर्तन में कहा गया कि इस बर्तन में अगर इनके शरीर को डुबो देंगे तो इनका शरीर जो है वो किसी भी तरह के हथियार से डैमेज नहीं हो पाएगा। तो वहां जितने भी पंडित पुरोहित थे उन्होंने भाई साहब उनको पकड़ा, ठीक है ना जी, और उनका पैर इस तरीके से पकड़ के, ठीक है जी, पैर उनका पकड़ के भाई साहब और उस बच्चे को भाई साहब इस कड़ाहे में डुबो दिया। सारा वो डूब गया लेकिन एडी रह गई, और वही उसकी क्या चीज हो गई भाई, वही उसकी क्या हो गई, एक ऐसा पॉइंट हो गया जिसकी वजह से वह कमजोर रह गया। एचिलिस हील का मतलब हमें समझ में आ गया अ वीक पॉइंट, जो किसी की कमजोरी है। इरिलेवेंट थिंग की अगर बात कही जाए, इरिलेवेंट थिंग की अगर बात कही जाए तो इसका मतलब तो है बात से भटकना, इसका मतलब होगा बिसाइड द पॉइंट, ठीक है ना, जो मुद्दा है उससे भटक जाना, बिसाइड द पॉइंट इसका मीनिंग हो गया, ठीक है जी। अगर फास्ट रनर की हम बात करते हैं तो ये हो गया स्पीड डिमन, ये हो गया हमारे सामने स्पीड डिमन, ठीक है, राक्षस जो बहुत तेज भागता है। आगे लिखा है कॉस्टली आइटम, तो आप जानते हैं कॉस्टली आइटम की अगर हम बात कर रहे हैं तो ये क्या हो गया, समथिंग दैट इज एक्सपेंसिव, ठीक है ना। अगर यूजलेस जोड़ देते तो व्हाइट एलिफेंट इसका आंसर बन जाता। तो इसको बताने के लिए हम कहते हैं प्राइसी अफेयर, इसको हम कहते हैं प्राइसी अफेयर। बहुत अच्छा सवाल था, correct answer vulnerable point, weak point भी इसे आप कह सकते हैं, ठीक है बच्चे, करेक्ट है, बहुत प्यारा सवाल है। Fight shy off, fight shy off, देखो अब पहले बात को ध्यान से समझने की कोशिश करना। फाइट का मतलब सभी बच्चों को पता है लड़ना, शाई का मतलब होता है शर्माना। अब फाइट शाई ऑफ का मतलब हमें समझ में आता है, जब शर्माने की आप बात कर रहे हैं तो इसका मतलब आप लड़ाई से बचकर दूर होना चाहते हैं, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, आप किसी चीज को फेस नहीं करना चाहते हैं, आप उससे क्या कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, ठीक है ना जी। अब भाई टू इनवाइट किस ईडियम का मीनिंग है, तो इसको हम कहते हैं to extend invitation. To extend, extend का मतलब आगे फैलाना, ठीक है ना। टू एक्सटेंड इनविटेशन, किसी को न्योता देना, किसी को बुलाना, ठीक है। जब आपकी अपनी शादी होगी तो आप मुझे जरूर बुलाइएगा, ठीक है भाई, फाइन।
टू चैलेंज, आप किसी को जब चैलेंज करते हैं तो इसके लिए क्या इडियम होती है? इसका मतलब होता है टू थ्रो गॉन्टलेट। इसका मतलब होता है टू थ्रो गॉन्टलेट। अब आप गॉन्टलेट का मीनिंग मुझसे जरूर पूछेगा। आप सभी लोगों ने एक मूवी देखी है एवेंजर्स, ठीक है ना, एवेंजर्स एंड गेम, पूरा नाम लिख देता हूं, जब भी फुर्सत हो जरूर देखिएगा, ठीक है ना। इसमें आपको थैनोस नाम का एक कैरेक्टर देखने को मिलता है जो मेरा पर्सनली बहुत फेवरेट है, क्योंकि ये विलन नहीं है, ये जेन्युइनली वो बात कर रहा है जो आने वाले कई सालों के बाद हकीकत भी हो सकता है। I personally ये मेरा एक फेवरेट कैरेक्टर है, ठीक है। जब थैनोस की हम बात करते हैं तो उसके हाथ में, उसके हाथ में एक इस तरीके का मेरे भाई क्या है, गॉन्टलेट है, ठीक है ना जी, जो एक तरह का ग्लव्स की तरह से, अ पीस ऑफ ग्लव्स की अगर हम बात करें तो, ठीक है, गॉन्टलेट। अब उसको फेंकना, इट मींस चैलेंज, आ बेटा लड़ दिखा तेरे अंदर दम है तो। टू परफॉर्म के लिए अगर हम कहते हैं तो टू परफॉर्म के लिए हम कह सकते हैं टू टेक स्टेज, स्टेज पर उतर के आओ ताकि परफॉर्म करें। तो बेटा इसका बेहतर आंसर है सिर्फ फाइट शाई ऑफ का मतलब शर्माना, यानी कि किसी चीज को अवॉइड करना, ठीक है बालक। आइए बच्चा पार्टी अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। लिखा है क्लैम अप। सवाल बहुत प्यारा है। क्लैम अप का मतलब क्या होता है? देखो बच्चों, अगर क्लैम की हम बात करते हैं तो क्लैम का मतलब होता है पेपर मनी। पेपर मनी का मतलब क्या होता है, जिसे हम अपने सामान्य भाषा में कहते हैं नोट, कागज का जो नोट होता है वो क्लैम अप। मतलब अब अप का मतलब क्या होता है, अब जिसके पास पैसा हो जाता है वो कैसा हो जाता है, जिसके पास पैसा हो जाता है वो कैसा हो जाता है, टेम्पर लूज करता है, साइलेंट हो जाता है, फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है या अपसेट हो जाता है। तो आप इसके अर्थ को ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे तो सर अगर आपके पास बहुत सारा पैसा हो जाता है तो आप कैसे हो जाते हैं, शांत हो जाते हैं, क्योंकि अब इसके अलावा आपको जीवन का संतुलन बनाने के लिए और ज़रूरतों को पूरा करना होगा, ठीक है ना जी। अगर टू बी अपसेट की हम बात करते हैं तो इसका मतलब होता है टू गेट वर्कड अप, ठीक है ना। अब वर्कड अप का मतलब होता है बहुत ज्यादा आपने काम कर लिया, अब आपके शांति की कोशिश करो नहीं मिलेगा, ठीक है जी। अब अगर हम कहते हैं टू बी फ्रस्ट्रेटेड तो इसका मतलब होता है to hit the wall, to hit the wall, दीवार से टकराओ भाई, जब फ्रस्ट्रेटेड होता है आदमी दीवार को टक्कर मारता है। टू लूज टेम्पर के लिए अगर कहा जाए तो टू लूज टेम्पर का मतलब होता है टू ब्लो टॉप, ठीक है ना जी, यानी कि ब्लो का मतलब होता है फट पड़ना, टॉप का मतलब दिमाग फट पड़ना। तो भाई साहब फिर काबू से बाहर हो जाना, यानी कि बात होती है किसकी भाई, गुस्से में आने की, ठीक है बच्चे। आइए भाई अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है all in all. All in all का मतलब क्या होता है, जो अपने आप में सब कुछ शामिल कर दे, जो अपने आप में सब कुछ शामिल कर दे। अब जो सब कुछ का अर्थ बताता है तो वो एवरी पर्सन नहीं है, तो वो एवरी पर्सन तो नहीं है, ठीक है भाई। एवरी पर्सन का मतलब क्या होता है, ऑल इंडिविजुअल्स।
यहां लिखा है कंप्लीटली लॉस्ट। कंप्लीटली लॉस्ट का मतलब हमें समझ में आता है टोटली कंफ्यूज्ड, ठीक है, पूरी तरह से खो जाना, है ना। First in line, first in line का मतलब हमें क्या समझ में आता है, जिसे हम कहते हैं टॉप प्रायोरिटी, ठीक है ना जी, इसको हम कहते हैं टॉप प्रायोरिटी, यानी कि जिसको आप सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, तो हैविंग ऑल अथॉरिटी, ठीक है जी। अब मेरे बच्चों अगर अथॉरिटी की हम बात करें <clears throat> तो अथॉरिटी का मतलब होता है पावर, और अगर इसी का हम प्लूरल बना देते हैं तो इसका मतलब होता है पर्सन्स इन पावर, यानी कि जो उस ताकत का इस्तेमाल करने वाले लोग हैं, अधिकारी कहते हैं अथॉरिटीज को। आइए बाबू अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं आपको लेकर, ठीक है। क्रिएट अ पुअर इंप्रेशन, ठीक है जी। कट अ सॉरी फिगर का करेक्ट आंसर अगर हम ढूंढते हैं तो इसका तो क्वेश्चन देखते ही मेरे मुंह से आंसर निकल गया, <laughs> क्रिएट अ पुअर इंप्रेशन, ये रहा आंसर इसका, ठीक है ना जी। Cut a sorry figure, figure का मतलब आकृति, आकार, कैसी बना दे, सॉरी, और सॉरी का मतलब क्या होता है, उदास, यानी कि क्या हो गए, सैड, ठीक है ना जी। तो भाई अब देखते हैं ध्यान से हमारे सामने क्या हो गया, रेंडर एन अपोलॉजी, ठीक है। रेंडर एन अपोलॉजी की अगर हम बात करते हैं भाई तो इसका मतलब क्या होता है, किसी के सामने हम ऑफर कर रहे हैं किसी चीज को, रिग्रेट को, हमें किसी चीज के लिए पछतावा है। <clears throat> मेक अ स्कल्पचर की अगर हम बात कर रहे हैं, हम्म, मेक अ स्कल्पचर की अगर हम बात कर रहे हैं तो इसका मतलब हमको समझ आ रहा है कोई भी स्कल्पचर बनाना, इसके लिए तो कोई ईडियम नहीं है, ठीक है। और इधर हमारे सामने है ब्रेक अ रिकॉर्ड, किसी भी रिकॉर्ड को तोड़ देना, तो इसका मतलब क्या होता है, जो पहले हमने प्राप्त किया है उसको सरपास कर देना, सरपास अ प्रीवियस अचीवमेंट, ठीक है जी। प्रीवियस अचीवमेंट को सरपास कर देना, उससे ऊपर निकल जाना। <clears throat> आइए बच्चा पार्टी अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। टू टर्न द कॉर्नर, अच्छा सवाल है, पेपर फंसाता है इस सवाल को, ठीक है। टू टर्न द कॉर्नर, ठीक है। <clears throat> टू टर्न द कॉर्नर का मतलब अगर हम समझने की कोशिश करते हैं तो इसका मतलब होता है टू पास द हर्डल, ठीक है, जो मुसीबत है उसको पार कर जाना, ठीक है। To turn the corner. To go back to the past, इसकी अगर हम बात कर रहे हैं अतीत में चले जाना। To back, go back to the past का मतलब होता है to take a trip to, to take a trip to पास्ट, ठीक है ना, यानी कि अपने अतीत में खो जाना, पास्ट में चले जाना, पास्ट की जगह पास्ट लेन भी हो सकता है, ठीक है ना, <clears throat> पुरानी गलियां, ठीक है ना। ये गाना सुना था मैंने बहुत साल पहले, पुरानी जीन्स और गिटार, सुनना आपको भी यूट्यूब पे मिलेगा, ठीक है। पुरानी jeans, to go back to the past, पुरानी जीन्स का मतलब अतीत को याद करने का मौका, ठीक है जी। तो क्रिटिकल स्टेज को पार करना, ये तो इसका खैर आंसर ही हो गया बेटा। To wait for an opportunity, किसी अपॉर्चुनिटी का इंतजार करना, इसका मतलब हमें समझ में आ रहा है क्या चीज, <clears throat> बाय टाइम, ठीक है जी। आगे हमारे सामने लिखा टू चेंज वंस गोल, अपने मतलब गोल को भटक देना, ठीक है ना, तो इसी को हम कहते हैं टाइड ओवर, ठीक है। ये ईडियम लिख रहा हूं बेटा, आगे क्वेश्चन में ये इडियम मिलेगी आपको, मीनिंग पहले से ही मैंने आपके सामने जस्टिफाई कर दिया। ये सीजीएल मेंस की परीक्षा से 2022 से उठाया गया सवाल है। क्वेश्चन नंबर 25 पर आ जाइए मेरे बच्चे, क्या कहता है, to rise like a phoenix. Phoenix एक ऐसी बर्ड है जिसके बारे में, ये माइथोलॉजिकल बर्ड है, ये एक ऐसी बर्ड मानी जाती है जो अपने शरीर को खुद जलाती है, फिर राख बन जाती है, राख से फिर ये पैदा हो जाती है, ठीक है ना। तो इसका अगर हम सिंपल अर्थ निकालने की कोशिश करें तो इसका मतलब होता है समथिंग that is reborn, ठीक है, जो खुद पैदा हो जाता है। To behave like a royal, sir ये तो इसका अर्थ नहीं है, इसका मतलब होता है live like a king. To emerge with a new life, एक नए जीवन के साथ पैदा होना, ये तो इसका करेक्ट आंसर हो गया है, ठीक है ना। टू सेट ऑन फायर का मतलब क्या हुआ, किसी चीज में आग लगा देना, है ना। तो इसका तो सामान्य अर्थ अगर हम समझ लें तो आसान हो जाएगा, इग्नाइट, ठीक है भाई। अगला लिखा है टू बी मॉडेस्ट, मॉडेस्ट होने का मतलब क्या होता है, विनम्र होना, इसका मतलब क्या हो गया, टू बी हम्बल, ठीक है बच्चे। आइए बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 26, अगेंस्ट वंस ग्रेन। देखो बच्चों ग्रेन की अगर हम बात करते हैं तो ग्रेन का मतलब हमें क्या समझ आता है, ग्रेन का मतलब हमें समझ में आता है जो हम गेहूं चावल खाते हैं, आप उस सेंस में इसको समझने का काम कीजिएगा। तो अगेंस्ट वंस ग्रेन यानी कि जो आपके शरीर की रिक्वायरमेंट है आप उसी के अगेंस्ट जा रहे हैं। तो इसका मतलब एग्जैक्टली क्या समझ में आया, इसका मतलब समझ में आया अगेंस्ट वंस नेचर, अपने नेचर के खिलाफ। हमारा नेचर कहता है, हमारी प्रकृति, हमारे शरीर की, हमारी सोच की अपनी एक प्रकृति है, उसके अनुसार हमें क्या करना चाहिए। अब बाबू दूसरे ऑप्शंस को कंसीडर करते हैं। अगेंस्ट द लॉ का मतलब हमें क्या पता है, अगेंस्ट द लॉ का मतलब हमें समझ में आता है जो कि अपने आप में इलीगल है, जो कि अपने आप में इलीगल है, गैर कानूनी है। आती है बात अगेंस्ट द सोसाइटी। जब अगेंस्ट द सोसाइटी की हम बात करते हैं तो इसका मतलब होता है समथिंग दैट इज अनसोशल, something that is unsocial. आगे लिखा अगेंस्ट वंस फैमिली, तो ये तो सभी लोग जानते ही हैं, यानी कि जब परिवार से कोई मतलब विरोधी बन जाता है तो उसको आप डिसलॉयल कहते हैं, समबडी हु इज अनफेथफुल। ठीक है बच्चे, आइए बाबू अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमें क्या कहता है, आइए बच्चों, क्वेश्चन नंबर 21 कहता है फुल ऑफ हॉट एयर। देखो अब जब गर्मा गर्मी होती है, जब गर्मा गर्मी होती है दो दलों के बीच, ठीक है ना, गर्मा गर्मी, इसका मतलब अगर हम इसे अंग्रेजी में कहें तो इसे हम कहते हैं हीटेड डिस्कशन, ठीक है ना। इसी को आप हिंदी में एक और तरीके से कह सकते हैं और आप इसे कह सकते हैं आरोप प्रत्यारोप, यानी कि किसी ने आरोप लगाया, पलट के किसी ने आरोप लगाया और कहा सुनी तू तू मैं मैं, तेरे से ये मेरे से वो, ऐसा वैसा, और जब ये सारी बातें चलती हैं तो इसी को हम कहते हैं क्या, टॉकिंग नॉनसेंस, बहस छिड़ने की बात हो गई है। ठीक है जी। अब आता है हमारे सामने दूसरा शब्द टॉकिंग टू मच। आप जानते हैं शब्दों से ही पता चल रहा है, बहुत ज्यादा बोलना, ठीक है ना जी। बीइंग टू प्राउड, बहुत ज्यादा घमंड करना, ठीक है ना जी, बहुत ज्यादा घमंड करना। तो बीइंग टू प्राउड का मतलब हमें इसके लिए एक शब्द ही अगर समझ में आ जाए तो भी मजा आ जाए, इससे हम कहते हैं एरोगेंट। अगला शब्द हमारे सामने है being hot tempered. Hot tempered का मतलब होता है जिसे हम कहते हैं गुस्सेल, ठीक है ना, यानी कि जिसे अगर हम कहें तो क्विक एंगर्ड, ठीक है जी, क्विकली एंगर्ड, तुरंत जो गुस्सा आ जाए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन हमारे सामने कहता है नॉट मेक हेड और टेल। एक इंसान जो ये डिसाइड ना कर पाए कि आ, मतलब हेड आएगा या टेल आएगा, मेरी बात समझ रहे हैं? जैसे आप लोग कोई भी चीज जब डिसाइड करते हैं तो कॉइन हवा में उछालते हैं, भैया ये हेड्स है और ये हमारे सामने, ठीक है भाई, तो आप इसमें डिसाइड ही ना कर पाए कि क्या आना चाहिए। तो जब आप ऐसा डिसाइड ना कर पाए तो इसका मतलब हमें समझ में आता है क्या, आप कहेंगे सर ये अपने आप में आप एबल नहीं है किसी चीज के लिए, या not able to understand anything, आप किसी चीज को समझ नहीं पा रहे हैं, ठीक है जी। और not able to understand anything, इसी का मतलब हमें ये भी समझ में आता है, you can say in the dark. इसके लिए एक और इडियोमेटिक एक्सप्रेशन आप यूज कर सकते हैं, that is in the dark, ठीक है जी। अब very boring, not at all fun, तो आप इसके लिए लिख सकते हैं as dull as, as dull as brick.
इसके लिए एक इडियमेटिक एक्सप्रेशन आप यूज कर सकते हैं, एज डल एज क्या लिखा है, ब्रिक, ठीक है ना, यानी कि बहुत ज्यादा जो बोरिंग हो जाए, ठीक है ना, पत्थर जैसा हो जाए। नॉट फाइंड समथिंग इंटरेस्टिंग, कोई चीज इंटरेस्टिंग नहीं खाना ढूंढना, तो इसको हम कहने की कोशिश करते हैं क्या, not my cup of tea, ये मेरी चाय नहीं है, <laughs> ठीक है ना। तो जो मेरी चाय है तो उसमें इंटरेस्ट होगा तभी मैं पीऊंगा, अगर मेरे इंटरेस्ट की चाय नहीं बनी तो वो मेरी चाय नहीं है। वेरी अनयूजुअल एंड स्ट्रेंज, इसको बताने की अगर हम कोशिश करते हैं तो वेरी अनयूजुअल एंड स्ट्रेंज को हम कहते हैं बच्चों आउट ऑफ द ब्लू, यानी कि आकस्मिक तरीके से एकदम सामने आ जाए। यहाँ ब्लू का मतलब है स्काई, यानी कि आसमान से कोई एकदम से चीज हमारे सामने आ जाए तो वो चीज हमारे लिए क्या होती है बेटा, अनयूजुअल होती है, ठीक है। क्वेश्चन 29 पर आएंगे बाबू, क्या कहता है, लिखा है हमारे सामने not my mince words. Mince का मतलब क्या होता है, मिक्स। वैसे अगर मिन्स को हम लोग एक वर्ब की तरह लेकर चलें तो इसको हम कहते हैं सब चीजों को मिलाकर चटनी बनाना, ठीक है। <laughs> एक प्यारा शब्द आप लोगों को सीखने को मिला है, ठीक है ना, फाइन, ओके। तो, आम, अ, जब आप चटनी बनाते हैं तो क्या करते हैं, धनिया पुदीना। वैसे देखो हमें आज तक धनिया पुदीने का डिफरेंस समझ नहीं आया, ठीक है ना। अब धनिया है क्या, पुदीना है क्या, और फिर एक वो, अ, धनिया पुदीना वो छोटी छोटी गोलियां सी भी आती है ना, उसको भी खाते हैं लोग, छोंक में भी यूज करते हैं। तो जब आप बनाते हैं उस चीज को, यू मिन्स एवरीथिंग, ठीक है ना, that is the meaning. Not mince words का मतलब हमें क्या समझ में आता है, शब्दों को नहीं मिलाना। इसका मतलब हमें समझ में क्या आता है, to speak in a direct way, स्पष्ट भाषा में किसी भी चीज को बोल देना, कह देना, सीधे शब्दों में, ठीक है ना। और बाबू इसी चीज को हम कह सकते हैं क्या, call a spade a spade. Paper में ये पूछा जाता है, call a spade a spade. अब हमारे सामने बाकी के ऑप्शंस हैं, इनको भी थोड़ा सा आपके साथ मिलकर देख लेते हैं। अब यहाँ लिखा हुआ हमारे सामने नॉट टू बी ऑनेस्ट, तो इसका मतलब क्या हुआ, बीट अराउंड द बश, ठीक है, बीट अराउंड द बश यानी कि इधर उधर की बात कहना, ठीक है ना जी, ईमानदारी की बात ना करना। To speak in a garbled way, ठीक है जी, to speak in a garbled way का मतलब हमें क्या समझ आया बेटा जी, है जी। ओ तो इसकी अगर हम बात कर रहे हैं तो ये हो गया हमारे सामने टू बी गिब्रिश, ठीक है ना जी, यानी कि बड़बड़ाने की कोशिश करना, ठीक है ना, ऐसे बात करना जैसे आपने मुंह में कोई चीज ठूस रखी है, ठीक है ना, और इसी चीज को आप बड़बड़ाने की कोशिश करते हैं, तो इसका मतलब अगर आप हिंदी में भी मुझसे जाएंगे ना तो ये हो गया बाबू बकवास करना, ठीक है। हिंदी की भी अगर आप जानकारी चाहेंगे तो। Not to come directly to the point, सीधी बात पर नहीं आना, तो इसका मतलब हमें क्या समझ में आता है, इसका मतलब भी वही होगा बीट अराउंड द बश, यानी कि ये दोनों आपस में रिलेटिवली एक ही इडियम का मीनिंग है।
किसी भी एक मीडियम का, किसी भी एक ईडियम का एक से ज्यादा अर्थ हो सकता है, ठीक है बेटा, तो उस पर कोई बहस हमें नहीं करनी। टू टेक स्टॉक ऑफ, ठीक है जी, टू टेक स्टॉक ऑफ का मतलब हमें समझ में आता है हम किसी भी चीज का क्या करते हैं, मूल्यांकन करते हैं, मूल्यांकन करना। अब मूल्यांकन करने का मतलब क्या होता है, जब हम किसी चीज को असेस करते हैं, असेस का ही शब्द है जिससे बनता है असेसमेंट, ठीक है ना जी। और भाई इसी को अगर हम कहने की कोशिश करें तो इवेलुएट, मूल्यांकन करना। हम्म, तो कौन सा आंसर हो गया? तो टू डिस्कस, असेंबल, मॉडिफाई, इनमें से कोई भी हम लोगों को सही यूज नहीं समझ में आता। असेंबल का मतलब होता है इकट्ठा होना, गैदर, यूनाइट, ठीक है। मॉडिफाई का मतलब हमें समझ में आता है जब हम किसी चीज को चेंज करते हैं। डिस्कस का मतलब हमें समझ में आता है डिबेट करना, टू टॉक अबाउट, कभी कभी किसी चीज पर डिबेट करना, ठीक है बेटा। बाकी के सभी शब्दों के अर्थ जरूर याद कर लीजिएगा, किसी ना किसी तरीके से ये आप लोगों को जो कराए जा रहे हैं ये किसी भी तरीके से घुमा फिरा कर आपको पेपर में मिल सकते हैं, इसलिए दोस्तों इनको अच्छे से जरूर याद रखिएगा गाइस, ठीक है। क्वेश्चन है हमारे सामने ऑन टेंटर हुक्स। टेंटर हुक्स का मतलब क्या होता है? टेंटर हुक्स का मतलब हमें समझ में आता है जब हमारे सामने कोई इंसान चिंतित या परेशान या तनावपूर्ण हमें दिखाई देता है, ठीक है ना। तो ऑन टेंटर हुक्स का मतलब हमें समझ में क्या आया भाई, एंग्शियस या टेंस, ठीक है ना जी। आप ध्यान से समझिएगा। अगर बच्चों हम टेंस की बात करते हैं एक नाउन की तरह, तो ये तो आप लोग ग्रामर पढ़ते हैं काल, ठीक है ना जी, यानी कि किसी समय बिंदु पर किसी भी काम के होने या काम के करने के बारे में जो बताता है व्याकरण इकाई, वो है हमारा टेंस, जिसे काल कहते हैं। अगर आप इसे वर्ब या थर्ड फॉर्म से इसका एक एडजेक्टिव बनाते हैं तो इसका मतलब होता है तनाव, ठीक है जी, फाइन। और इसी टेंस से बना है आप लोगों ने शब्द कौन सा, टेंशन, तो ये बन गया है नाउन, यानी कि तनाव की एक अवस्था। चलो बेटा अब आ जाओ वापस क्वेश्चन पे, ठीक है। अब हमारे सामने आता है हैप्पी एंड जॉयस। जब हैप्पी एंड जॉयस की हम बात करते हैं तो इन दोनों के लिए एक शब्द आपको याद रख लेना है मेरी तरफ से, इसे हम कहते हैं जुबिलेंट, ठीक है। इसे हम कहते हैं क्या बच्चों, जुबिलेंट। जुबिलेंट स्पेलिंग टेस्ट में आपसे पूछा जाता है, इसको याद रखिएगा, खुश और आनंदित इसे हम कहते हैं, ठीक है। अलर्ट एंड एंथुसियास्टिक यानी कि <coughs> जोश से भरा, जिसे आप कहते हैं एनर्जेटिक। अगला शब्द है neutral and undecided. Neutral and undecided का मतलब क्या समझ में आता है, इसे हम कहते हैं ऑन द फेंस। पढ़ा था हम लोगों ने, है ना जी, शुरुआत में ही पढ़ा था इस तरह का हमने ऑन द फेंस, तो ये तो सभी बाहर हो गए, करेक्ट आंसर सामने है। क्वेश्चन 32 पर आ जाएंगे बच्चों। क्वेश्चन 32 हमें क्या कहता है? I can not take up any new assignment, मैं किसी नए असाइनमेंट को नहीं स्वीकार कर सकता, as I have my hands full, क्योंकि मेरे हाथ फुल हैं। फुल होने का मतलब क्या हुआ? I am very rich? नहीं सर, आप बहुत ज़्यादा अमीर हैं, इसका इससे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है ना जी। नीड टू सीक हेल्प, तो इसका मतलब आप असहारा बेसहारा की बात कर रहे हैं। आगे लिखा no time, I am very busy, हो सकता है ये I am short of time. Sir I am short of time का मतलब क्या समझ में आता है? यानी कि जब हमारे पास समय की कमी हो, ठीक है ना, यहाँ पर समय की कमी, ठीक है ना, कमी किस चीज की? टाइम की कमी है। तो सर इससे ज्यादा बेहतर ये है कि आप बिजी हैं, ठीक है ना। अगर समय की कमी है फिर भी कोई ना कोई आप दूसरा काम कर सकते हैं, ठीक है ना, लेकिन अगर आप बिजी हैं तो उसका मतलब आप किसी एक काम में पर्टिकुलरली एंगेज्ड हैं, दूसरे काम की ओर ध्यान नहीं दे सकते, ठीक है। तो बेहतर आंसर होगा हमारे सामने C for China for this question. अगले क्वेश्चन पे आ जाओ भाई। India's problem boils down to just one thing, एक चीज की तरफ जाकर देखते हैं तो हालात गड़बड़ होते हैं। Lack of infrastructure for health services, health services के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल भी उपलब्ध नहीं है। अब हेल्थ स्ट्रक्चर के लिए बिल्कुल भी सुविधाएं उपलब्ध नहीं है, तो बॉइल्स डाउन का मतलब क्या होता है? एक ही जगह जाकर सब चीजों का निचोड़ निकलता है। तो सर यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या बनता है? सम्स अप टू, यानी कि सारी बातें घूम फिरकर एक ही जगह पर टिकती हैं। अगर हमारा हेल्थ सिस्टम अच्छा है तो इसी की वजह से सारे के सारे सेक्टर्स अपने आप ग्रो कर जाते हैं, ठीक है ना जी। अगर किसी की हेल्थ ठीक नहीं है, किसी देश के लोगों की हेल्थ ठीक नहीं है, जब कोविड नाइन्टीन आया बच्चों, आप सभी को पता है कोविड नाइन्टीन आने की वजह से क्या हुआ, सारा का सारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है सब कुछ डैमेज हो गया, लोग काम नहीं कर पाए, लोगों के पास काम करने के लिए वर्क फोर्स, मैन फोर्स, सब चीजें डैमेज हो गई। अब थोड़ा सा बचे हुए ऑप्शंस को देख लेते हैं बेटा, ठीक है, फाइन, आ जाओ। अब बचे हुए को अगर हम कहते हैं फुलफिल समथिंग, तो इसका मतलब जो किसी चीज को पूरक है, ठीक है ना, कंप्लीट समथिंग, ये नहीं अडेप्ट्स टू समथिंग। बच्चों ये आपको फिल इन द ब्लैंक्स में क्वेश्चन पूछने को मिल जाता है। अडोप्ट, अडोप्ट का मतलब होता है किसी चीज को कानूनी तौर पर स्वीकारना, ठीक है ना, यानी कि इसी को हम कभी-कभी कहते हैं गोद लेना। अडेप्ट का मतलब होता है जब आप संतुलन बनाते हैं किसी के साथ एडजस्ट करना, और इस अडेप्ट की अगर हम बात करते हैं तो इसका मतलब होता है जब आप किसी चीज के लिए कुशल हैं, यानी कि आप कुशल को स्किल्ड कहते हैं। ये वर्ब है, ये वर्ब है, ये हमारे सामने एडजेक्टिव है, करेक्ट है, इजी मेरे बच्चों, याद रखना ये फिलिप्स में आपको परेशान करेगा, ठीक है। तो अडेप्ट्स टू समथिंग एडजस्ट करना हो गया। हीट्स अप टू का मतलब हमें क्या समझ में आ गया? हीट्स अप टू का मतलब हमें समझ में आ गया जब आप वार्म होते हैं, ठीक है बच्चों।
You must seize the opportunity to make amends for your earlier curtness, ठीक है ना जी। अब यहाँ लिखा है अमेंड्स। अमेंड्स का मतलब होता है जब हम किसी चीज को सुधारने का काम करते हैं। अगर खाली इसी शब्द के अर्थ को हम समझने की कोशिश करते हैं तो इसका अर्थ होता है किसी चीज को सुधारना, अमेंड्स कहलाता है फॉर योर अर्लियर कर्टनेस। और यहाँ लिखा कर्टनेस का मतलब होता है जिसे हम कहते हैं एकदम से जो बेहुदापन था, ठीक है ना। तो इसी को अगर हम कहते हैं एब्रप्टनेस भी कह सकते हैं, ठीक है ना। एब्रप्टनेस का मतलब होता है जब एकदम से आप किसी चीज को लेकर रिएक्ट कर जाते हैं, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ हमें क्या है, आपको अपॉर्चुनिटी का गंवाना नहीं चाहिए। जो आपने बदतमीजी की थी तुरंत जवाब देकर अब उस चीज को आपको करेक्ट कर लेना चाहिए अपने सामने। तो अमेंड का मतलब सुधारना हो गया, तो करेक्ट अ मिस्टेक यही इसका सही जवाब बन जाएगा। टू गिव अ सजेशन, जब किसी को सजेशन देने की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर तो आप समझ लीजिएगा कि आप एडवाइस कर रहे हैं, ठीक है ना। टू मेक अ प्रपोजल, जब आप किसी को प्रपोजल दे रहे हैं तो इसका मतलब जब आप कोई किसी चीज को किसी इंसान के सामने रिकमेंड कर रहे हैं। दोस्तों इस रिकमेंड की स्पेलिंग देख लीजिएगा, पेपर में जरूर आती है। टू ऑफर अ डील, जब आप किसी को डील ऑफर कर रहे हैं तो ये तो किसी के सामने क्या कर रहे हैं, ठीक है ना, ऑफर ही दे रहे हैं। तो ये तो सभी डिस्कशन से बाहर हुए, correct answer A for apple बनता है। क्वेश्चन 35 क्या कहता है, ठीक है जी, देखिए ध्यान से समझते हैं। ईट वंस वर्ड्स, अपने ही शब्दों को खाना। तो इसका मतलब क्या हुआ, जो किसी ने कहा है, ये पिछले क्वेश्चन से रिलेटेड ही सवाल आपके सामने है। जो पिछले सवाल ने हमें समझाया, आपने जो चीज कही है आप उसी चीज को सुधारने के लिए क्या करेंगे, अपने उन बोले गए शब्दों को तो वापस लोगे, ठीक है ना, और अपनी तरफ से कुछ अच्छे शब्दों का चुनाव करके माफी मांगोगे, है ना। तो ओपोज तो नहीं करोगे, विरोध तो नहीं करोगे, अरे हाँ है ना। और स्टर्नी का मतलब कड़े रुख से, ठीक है ना, इसका मतलब होता है क्या चीज, कड़े रुख से, है ना, कठोर तरीके से। तो आप रेसिस्ट तो नहीं करेंगे यहाँ पर, रेसिस्ट का मतलब विरोध तो नहीं करेंगे। बिकम लेस एक्सेप्टेबल, इसका मतलब कम से कम स्वीकार्य होंगे, है ना। तो इसका मतलब हमें समझ में आता है टू डिक्लाइन, जब आप किसी चीज को अस्वीकार करेंगे तो ये भी नहीं है भाई। फॉरगिव एंड फॉरगेट, माफी दोगे और भूल जाओगे, तो सर ये तो बिल्कुल भी नहीं होगा। इसका मतलब तो हमें समझ में आ गया जिसे हम कहते हैं पार्डन। तो आप कहेंगे सर जो आपने कहा है उन शब्दों को वापस लेकर उसको क्या करेंगे, ठीक करने की कोशिश करेंगे, ठीक है जी। रिट्रैक्ट का मतलब ही होता है किसी चीज को वापस उसी रास्ते पर ले आना। हम्म, आइए बालक अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। लिखा है on the spur of the moment, sir moment का एक ही पल, ठीक है। तो इस स्पर का मतलब हमें समझ में आता है क्या, इनसाइट, है ना, एकदम से जो आवेश में आ जाते हैं, ठीक है ना। तो बेटा इसके लिए अगर हम बात करें, मतलब on the spur of the moment का मतलब होता है एकदम से किसी चीज के आवेश में आ जाना, और जो हमारे लिए क्या होता है, नेचुरल होता है।
नेचुरल ही इसी को हम स्पॉन्टेनियस भी कह देते हैं बच्चों। ठीक है भाई, तो अब देखेंगे यहाँ पर क्या है करेक्ट आंसर हमारे लिए, deciding after lot of thinking, बहुत कुछ सोच समझकर किसी चीज पर डिसीजन लेना, तो इसको हम लोग पॉन्डर कहते हैं, है ना भाई। इसी चीज को अगर हम कहने की कोशिश करते हैं, गहराई से किसी चीज के बारे में सोचकर कोई डिसाइड करना, तो इसी को हम डेलिबरेट भी कह सकते हैं। तो आप कहोगे सर जी ये तो है नहीं, है ना। आगे लिखा है बीइंग एक्सट्रीमली केयरफुल, बहुत सतर्क रहना। तो बहुत सतर्क रहने को अंग्रेजी में हम क्या कहते हैं? कॉशियस कहते हैं, विजिलेंट कहते हैं, है ना। इसको हम क्या कहते हैं? विजिलेंट कहते हैं, कॉशियस कहते हैं। ठीक है जी, सतर्क रहना, चौकस रहना हिंदी में कहते हैं। वेटिंग नर्वसली फॉर समथिंग, किसी चीज के लिए बेचैन होकर इंतजार करना, तो इसी चीज को हम अगर कहना चाहें तो इसी को हम कह देते हैं वेट फॉर, और इसी के लिए अगर हम कहना चाहें तो अवेट कह देने में भी कोई बुराई नहीं है। हटाओ भाई, तो आप कहेंगे सर भावनाओं के आधार पर, इम्पल्सिवली का मतलब होता है सिर्फ भावनाओं के आधार पर किसी भी चीज के बारे में कुछ कह देना या रिएक्ट कर देना, that is called acting impulsively without thinking. यही इसका करेक्ट आंसर बनता है। <clears throat> One track mind, one track mind का मतलब है किसी इंसान ने सोचना शुरू किया, एक ही रास्ता चुना और उस रास्ते के अलावा उस इंसान ने कोई और चीज नहीं सोची। दिमाग खराब था, एक ही रास्ता सोचा, उसी रास्ते पर वो चला और उसी रास्ते को उस इंसान ने क्या किया, अपना कदम उठाया। ऐसे इंसान को हम कहते हैं एकाग्र। ऐसे इंसान को हम अगर कहने की कोशिश करते हैं तो ये कॉन्सेंट्रेटेड इंसान होता है, ठीक है ना। आप इसी चीज को हर दिन की भाषा में ऑब्सेसिव भी कहते हैं। ऑब्सेसिव, ऑब्सेसिव का मतलब आप समझ गए, यानी कि जो पूरी तरीके से किसी एक ही चीज को सोचता है, उसके पास दूसरा विकल्प नहीं है। आप लोग पढ़ रहे हैं, आप लोग पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। पता है आप में से सिलेक्शन सबसे पहले कौन लेकर जाएगा? सबसे पहले आप में से सिलेक्शन बच्चों वही लेकर जाएगा जो बच्चा दूसरे विकल्प के बारे में नहीं सोचता। समझ रहे हैं? बहुत सारे स्टूडेंट्स अक्सर सेमिनार में मुझसे पूछते हैं कि सर अगर हम सक्सेसफुल नहीं हुए तो प्लान बी के लिए हम क्या करें? प्लान बी कोई प्लान नहीं होता। प्लान बी होता है आपके कमजोर होने का एहसास कि अगर ये नहीं हुआ तो दूसरा विकल्प हमारे सामने है, ठीक है ना। आप अगर बिजनेस कर रहे हैं तो प्लान बी आपके पास होना चाहिए, समझ रहे हैं। अगर इस टेक्निक से हमारा प्रोडक्ट नहीं पॉपुलर हुआ तो हमें प्लान बी पर काम करना चाहिए। लेकिन दोस्तों जहां करियर आप बना रहे हैं अपनी पढ़ाई करके, पढ़ाई करने के अलावा कोई विकल्प नहीं हो सकता। आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, आपके मार्क्स कम रह गए, आप कट ऑफ से थोड़ा सा नीचे रह गए, इसके लिए प्लान बी क्या होगा? टीचर बदल देना। टीचर बदलने की संभावना तब वैलिड है जब आप लोगों को स्पष्ट समझ आया कि यार इस टीचर के पढ़ाए हुए पेपर में कुछ आ ही नहीं रहे हैं।
समझे? आप टीचर बदलो, वैलिड है, लेकिन आपको ये पता है कि यार जो इसने पढ़ाया वो तो पेपर में नहीं आया, लेकिन जब मैं पढ़ रहा था तब मैं इस इंसान की बात को सीरियस नहीं ले पा रहा था, इस वजह से मुझे नुकसान उठाना पड़ा। तो प्लान बी क्या आपके पास? प्लान बी एक ही है, जो पढ़ा है उसको ध्यान से पढ़ना, उसके अलावा कुछ नहीं। अगर प्लान बी बनाने का भी शौक है ना, तो प्लान बी अपनी कमियों को सुधारने का जरूर बनाओ कि मेरे अंदर ये कमियां थी, मुझे ये सुधारनी है, that's it. ठीक है भाई, चलो मेरे बंदर आगे चलते हैं। चलो भाई, using a well known path, तो सर ये तो हो गया हमारे सामने, जो वेल नोन पाथ है उसी को हम कहते हैं, समाज जिस पर चलता है उसे हम कन्वेंशनल कहते हैं। समाज जिस पर चलता है कन्वेंशनल कहलाता है। परंपरागत इसे आप कहते हैं हिंदी में, परंपरागत, ठीक है। Thinking of another point of view, दूसरी चीज के बारे में सोचना। देखो बच्चों, इसी चीज को हम कहते हैं ऑल्टरनेटिव, इसी को हम कहते हैं ऑल्टरनेटिव। हिंदी में आप इसे कहते हैं विकल्प, यानी कि इसी को आप कहते हैं चॉइस, ठीक है ना। और एक शब्द होता है ऑल्टरनेट। ऑल्टरनेट का मतलब क्या होता है? अगर मैं आपके सामने एक सीरीज लिख रहा हूं तो सर ऑल्टरनेट नंबर क्या होगा? अगर आपने एक को चुना है तो एक अगले को छोड़कर उससे अगला, अग, तीन पर आ गए हैं, अगले को छोड़कर उससे अगला, अगर आगे जा रहे हैं तो अगले को छोड़कर उससे अगला, यानी कि एक को छोड़कर दूसरा, दैट इज कॉल्ड ऑल्टरनेट, ठीक है ना, करेक्ट है। पढ़ाई करने के अलावा आपके पास कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है, समझ गए, यानी कि कोई विकल्प नहीं है, ठीक है। दूसरी चीज, आप लोग अपने सब्जेक्ट्स को ऑल्टरनेट डेज पर पढ़ना शुरू करें। ऑल्टरनेट डेज पर पढ़ने का मतलब, आज का अगर आपने पूरा दिन मैथ्स को रीजनिंग को दिया है तो कल मैथ्स और रीजनिंग नहीं, कल आप लोग अपने इंग्लिश और जीएस को उठा के लगाएंगे, उससे अगला दिन फिर मैथ्स रीजनिंग, उससे अगला दिन फिर इंग्लिश और जीएस। ऐसी बहुत सारी रणनीतियां आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, ठीक है ना जी। और दोस्तों एक बार जरा ध्यान से सोचकर मुझे बताओ, अगर रामायण के युद्ध में, अगर रामायण के युद्ध में श्री राम जी की जगह अगर अर्जुन खड़ा होता तो क्या युद्ध जीता जा सकता था? बताइए जरा। बिल्कुल भी नहीं जीता जा सकता था, स्थिति बदल जाती। और अगर महाभारत के युद्ध में अर्जुन की जगह भगवान श्री राम अगर वहां पर होते तो क्या युद्ध लड़ा जा सकता था? बिल्कुल भी नहीं लड़ा जा सकता था। अगर रावण की जगह दुर्योधन खड़ा होता भगवान श्री राम की जगह के सामने तो क्या युद्ध लड़ा जा सकता था? नहीं लड़ा जा सकता था। समझकर इस बात से, इस छोटी सी बात से ये समझिएगा, हर इंसान का अपना अलग-अलग युद्ध होता है, अपने अलग-अलग युद्ध के आधार पर वो अपनी रणनीति बनाता है। भगवान श्री राम के सामने रावण, अर्जुन के सामने कौरव, अलग अलग स्थितियां, अलग अलग तरह की रणनीति। वो अलग बात है भगवान श्री राम और भगवान श्री कृष्ण सब विष्णु अवतार ही हैं, समझे। लेकिन वक्त के अनुसार, हालातों के अनुसार हर किसी की अपनी अलग अलग रणनीति होती है, नजरिया अलग होता है, उसके अनुसार ही कर्म डिसाइड होते हैं, आपकी अप्रोच डिसाइड होती है। तो किसी यूट्यूबर के कहने से अपनी रणनीति मत बनाओ, किसी यूट्यूबर के कहने से आप अपने पढ़ने के पैटर्न को डिसाइड मत करो, आप अपने हालात के हिसाब से अपने पैटर्न को डिसाइड करो। क्या आपको पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कितने घंटे पढ़ना है, ये किसी यूट्यूबर के कहने से आपको नहीं होगा, ठीक है ना। और सच्चा गुरु होने के नाते मेरा हमेशा एक फर्ज बनता है आपके सामने वो सच लाना जिसकी वजह से आपके मन में पढ़ने की इच्छा जागे, ना कि आपके अंदर एक झूठा मोटिवेशन आए। क्योंकि झूठा मोटिवेशन ना पानी के बुलबुले जैसा होता है, थोड़ी देर में बुलबुला फटा, कहानी खत्म, समझ रहे हैं? तो पानी के बुलबुले के पीछे नहीं भागना है, आपको फोकस करना है कि हम किन अच्छी बातों से अपनी जिंदगी में अपने पढ़ने के पैटर्न को सही तरह डिसाइड कर सकें, ठीक है बच्चे। आइए भाई आगे बात को लेके चलते हैं बेटा। वेटिंग एंग्जियसली फॉर समथिंग, किसी चीज के लिए बहुत ज्यादा बेसब्री से इंतजार करना, तो ये हो गया आपके सामने एंटीसिपेट, ठीक है ना जी, है ना। तो ये हो गया हमारे सामने किसी चीज के लिए एंटीसिपेट करना, तो एक ही हमारे सामने आंसर बचता है, ठीक है जी, एक ही तरीके से किसी चीज के बारे में सोचना। क्वेश्चन 38 कहता है ऑन द डबल। जब ऑन द डबल की हम बात कर रहे हैं तो इसका मतलब जो भी आप काम कर रहे हैं उसको गुना दो की स्पीड से आप कर रहे हैं, ठीक है ना जी। तो यहाँ हमारे सामने out of order, out of order का मतलब तो कोई चीज क्या हो गई है, खराब हो गई है, हम्म, यानी कि कोई चीज अब अपने आप में काम करना बंद कर चुकी है। अब इसके लिए एक शब्द हम अगर कहना चाहें तो हे वायर, ठीक है जी। चलो एक होमवर्क का शब्द आप लोगों को दे रहा हूं मैं, जरा मुझे बताएं लाइव वायर का मतलब क्या होता है, ठीक है जी। एट अ फास्ट पेस, बिल्कुल सही आंसर यही होगा, बहुत तेज गति से, यही चीज कह रहा है जब डबल की स्पीड कर रहे हो तो। बिटवीन टू अनडिजायरेबल थिंग्स, दो अनडिजायरेबल चीजों के बीच में, ठीक है ना। तो इसी को अगर हम इडियमेटिक तरीके से देखें तो आप इसे कहेंगे between the devil and the sea, between the devil and the sea. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हमें समझ में आता है कि एक तरफ हमारे सामने शैतान है, एक तरफ हमारे सामने शैतान है, ठीक है जी, और एक तरफ हमारे सामने सागर है। बता बेटा कहाँ से अपनी मृत्यु को चुनेगा, ठीक है। कभी-कभी इन दोनों के साथ आर्टिकल द का यूज भी नहीं होता है, between devil and sea, between the devil and the sea, दोनों तरह से ये आपको देखने को मिल जाता है। On the verge of collapse, यानी कि एक ऐसे अंत पर जहां सब कुछ क्या हो जाएगा, सब कुछ खत्म हो जाएगा। तो बेटा इसके लिए ईडियम है ऑन द ब्रिंक।
इसके लिए जो इडियमेटिक एक्सप्रेशन है ऑन द ब्रिंक, ये इसका मीनिंग है। तो बेटा सारी बातें हटाकर हमने सही जवाब पर मार्क कर दिया मुद्दा। ठीक है दोस्तों, चलिए बच्चों अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Rose coloured glasses. Rose coloured glasses का मतलब हमें क्या समझ में आया? ये है आप लोगों के सामने एक खूबसूरत सा चश्मा। तैनू काला चश्मा जचदा ए, जचदा ए गोरे मुखड़े ते। ते आदत तुसी सुधारो, ठीक है ना जी, ਆਦਤ ਤੁਸੀਂ ਸੁਧਾਰੋ। ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕੀ ਹੋ ਗਈ ਪਿਆ ਜੀ, ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਇਹ ਹੋ ਗਈ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਵੇਖੋਗੇ ਤੇ ਇਹਦੇ ਜੋ ਚਸ਼ਮੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, ਇਹ ਚਸ਼ਮੇ ਕਾਲੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਇੱਥੇ ਜੋ ਚਸ਼ਮੇ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਕਿਹੜੇ ਹੋ ਗਏ ਭਾਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਜੀ रोज कलर्ड। आप कहोगे सर रोज कलर तो आपने बनाया नहीं है, ठीक है ना। अब रोज कलर्ड का मतलब हमें समझ में आता है जब हम किसी चीज को लेकर रो मतलब चश्मे का रंग ही अगर रोज कलर्ड है तो आपको सारी चीजें कैसी देखने को मिल जाएंगी भाई, आपको सारी की सारी चीजें देखने को मिल जाएंगी कैसी, रंगीन, है ना, फाइन। अब रंगीन अगर देखने को मिल रही है तो इसका मतलब हम चीजों को अगर देखें बुरी, लेकिन वो कलरफुल चश्मे की वजह से। मेरा चश्मा ट्रांसपेरेंट है भाई, बहुत कम लोगों को पता चल रहा होगा कि मैं चश्मा पहनता हूँ, ठीक है ना, स्टाइल है भाई, ठीक है। <laughs> ऐसा नहीं बेटा, आंखों को दिक्कत होती है। तो रोज कलर्ड ग्लासेस का मतलब क्या होता है, जब आप किसी चीज को लेकर रंगीन सोचते हैं, अच्छा सोचते हैं, तो आप पॉजिटिव आउटलुक ऑन लाइफ, जिंदगी को देखने का आपका जो एटीट्यूड है वो कैसा हो गया मेरे भाई, ठीक है, पॉजिटिव हो गया, ठीक है। इसी चीज को पेपर आप लोगों से एक और नाम से पूछता है, सनी डिस्पोजिशन, ठीक है ना, ठीक है। और डिफिकल्ट सिचुएशन को अगर हम बताते हैं तो दोस्तों इसको हम कहते हैं अ टाइट स्पॉट, यानी कि जब सारी चीजें फंस जाएं, ठीक है बेटा। An outdated attitude, outdated attitude का मतलब क्या समझ में आता है, डायनासोर मेंटालिटी। पेपर भाई साहब बहुत कम देखने को मिलेगा, डायनासोर मेंटालिटी, ठीक है ना, यानी कि एक ऐसी सोच जो डायनासोर के जमाने की है, समझ रहे हैं, डायनासोर, ठीक है। आगे अगर हम देखने की कोशिश कर रहे हैं भाई, ठीक है ना, डायनासोर की स्पेलिंग गलत लिख दी मैंने, इसको ठीक कर लेते हैं भाई, मेरे को डाउट भी था, ठीक है, डायनासोर, ठीक है। अब डायनासोर शब्द पता है क्यों मुझे याद आया, बहुत अच्छे प्राणी थे ये भाई साहब, आज भी डायनासोर के वंशज हमारे बीच हैं, पता है। आप डायनासोर के अगर वंशजों को ढूंढोगे ना, आज के जमाने में जो मुर्गा है ना भाई साहब आपका, ये डायनासोर के जमाने का है, ठीक है ना। ये डायनासोर की इवोल्यूशन जो हुई है उसके बाद ये स्पीशीज हमारे सामने है। आप कहोगे हैं, मैं कहूँगा हाँ। तो इसका मतलब जो लोग चिकन खाते हैं, मैं तो नहीं खाता, जो लोग मुर्गा खाते हैं इसका मतलब वो डायनासोर खा रहे हैं भाई साहब। <laughs> A belief not based on facts, एक ऐसा बिलीफ, एक ऐसी बात जो तथ्यों पर आधारित नहीं है, इसीलिए इसको आप कहते हैं मिथ। ठीक है बच्चा पार्टी, ओके।
चलिए बच्चों अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। If we lay our heads together, अगर हम दिमाग लगाए इकट्ठे मिलाकर, we will surely find a solution, हमें एक सोल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है ना। यानी कि अगर हम इकट्ठे मिलकर काम करेंगे किसी चीज को लेकर तो हमें सोल्यूशन मिल जाएगा। इसी को हम कहते हैं कोलैबोरेट। अब देखो कोलैबोरेट शब्द बहुत प्यार से समझ आएगा बाबू, कैसे बना है। सी ओ का मतलब हमें समझ में आता है टुगेदर, ठीक है। लेबर का मतलब आप जानते हैं श्रम, मेहनत करना। एट का मतलब आप जानते हैं कॉज, ठीक है ना, यानी कि इकट्ठे मिलकर किसी काम को करने की मेहनत करना, ठीक है जी, that is called work together. तो वर्क इन आइसोलेशन, आइसोलेशन का मतलब क्या हो गया, अलग होकर काम करना, ठीक है ना, यानी कि आइसोलेशन का मतलब किसी काम को सोलो होकर करना, अकेला होकर कर। टेक अ ब्रेक का मतलब क्या होगा बेटा, इसका मतलब हम कहते हैं जब हमने काम कर लिया तो छुट्टी मार ली भाई साहब। Call it a day, paper में कॉल it a day कहते हैं बेटा। रेस्ट फॉर अ वाइल, जब रेस्ट फॉर अ वाइल की बात हम कहते हैं तो इसका मतलब क्या आता है, टू टेक अ ब्रेथर, ठीक है ना, चैन की सांस लेना, टू टेक अ, ठीक है भाई। वर्क इन कंसल्टेशन, यही इसके लिए सही आंसर बनेगा। इसका मतलब क्या हो गया सर, इकट्ठे मिलकर काम करना, ठीक है, कोलेबोरेट काम करना। कंसल्टेशन की जगह कॉन्सोलेशन भी आपको देखने को मिल जाएगा, पेपर में कॉन्सोलेशन भी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है बेटा। आइए बच्चे क्वेश्चन 41 पर आते हैं। क्वेश्चन 41 कहता है द थ्रेट, यानी कि यहाँ धमकी की बात कही गई है, of the pandemic is not just a cry in the wilderness. ध्यान से समझना सर, पेंडेमिक का मतलब क्या है सर, डेमी किसी शब्द में अगर देखने को मिल जाए तो ये बताने का काम करता है डिजीज। पी ए एन का मतलब हमें समझ में आता है ऑल, यानी कि एक ऐसी बीमारी जो सब जगह फैली है। अब इस बीमारी की क्या कही है बेटा जी, आप कहेंगे सर थ्रेट, धमकी कही गई है, ठीक है ना। A cry in the wilderness, यानी कि जंगली पने में या जंगल में जब कोई चिल्लाता है मदद की, बचाओ बचाओ बचाओ, तो ऐसी जो चिल्लाने की आवाज है, अब जंगलों में बहुत सारे शिकार हो रहे हैं, है ना, जंगलों में बहुत सारे शिकार हो रहे हैं, वहां पर जितने जानवरों को मारा जा रहा है, क्या उनकी चीखने चिल्लाने की आवाज हम तक पहुंचती है? नहीं पहुंचती। तो आप इसी चीज को क्या कहेंगे, वार्निंग तो ठीक कहा, अनहीडेड। अनहीडेड का मतलब जिसे किसी ने सुना नहीं, ठीक है ना, जिसे किसी ने सुना नहीं, तो आप इसको इग्नोर्ड कह देंगे दोस्तों, ठीक है ना, इग्नोर्ड वार्निंग, करेक्ट हो गया। अब देखो पहले जो शब्द की अगर हम बात करते हैं तो बेटा ये मॉर्निंग तो हो गई आप लोगों की, सुबह हो गई मामू मामू, ठीक है जी। लेकिन ये मोर्न शब्द का मतलब होता है किसी चीज के लिए दुख व्यक्त करना, किसी चीज के लिए दुख व्यक्त करना, ठीक है। और अब इस मोर्निंग का मतलब आईएनजी जोड़कर, क्योंकि मोर्न अपने आप में वर्ब है, ठीक है बेटा, फाइन। तो मोर्निंग शब्द आप समझ गए हैं, इजी गाइस। आज बेटा अब हमारे सामने मोर्निंग फॉर द लॉस, यानी कि नुकसान के लिए जब आप दुख व्यक्त करते हैं तो इसका मतलब होता है cry over, cry over spilled milk. Spilled का मतलब बिखरा हुआ, जो धरती पर आप बिखेर देते हैं वो दूध जो बिखर गया उस पर आपका रोना। सिंपल क्या है, जो हो गया सो हो गया। इसको हम अगर एक शब्द से बता दें तो रिग्रेट कह देंगे भाई, ठीक है भाई। अब आता है दोस्त हमारे सामने tears of sorrow. Tears of sorrow का मतलब हमें क्या समझ में आता है, दुख के आंसू, ठीक है ना। वैसे इसका सटीक अर्थ नहीं है पर फिर भी मुझे याद आया क्रोकोडाइल टीयर्स, दिखावटी आंसू, दिखावटी आंसू, ठीक है ना। फॉल्स सोरो भी इसे आप कह सकते हैं, ठीक है ना, है ना। और भाई स्प्रेडिंग रूमर्स, इसे हम क्या कहते हैं, जंगल की आग, spread like, spread like wild fire, ठीक है ना, जंगल की आग, ठीक है ना। ये है अपने आप में अगर हम कहने की कोशिश करें रूमर्स, ठीक है भाई, ये है अपने आप में रूमर्स, आग की तरह कोई भी चीज फैलना। तो करेक्ट आंसर तो हमें दोस्तों मिल ही गया है। आइए बच्चों क्वेश्चन 42 पर आपको मुलाकात कराते हैं। क्वेश्चन नंबर 42 हमें क्या कहता है दोस्तों, हिज कमेंट्स, जो उसके कमेंट्स हैं, कास्ट अ स्लर, स्लर का मतलब होता है ब्लॉट, ठीक है ना, जिसे हम कहते हैं धब्बा, ठीक है ना जी। इसी का सिनोनिम अगर हम कहें तो एस्पर्जन, ठीक है ना। आगे लिखा है किस चीज पर डालता है सर, ये लिखा है इंटीग्रिटी, तो इसे हम लोग अगर कहते हैं तो मोरल साउंडिंग। मोरल साउंडिंग का मतलब होता है जिस इंसान का नैतिक रूप से मतलब बहुत जबरदस्त बिहेवियर है, नैतिक रूप से वो बहुत ताकतवर है, ठीक है ना जी। तो कास्ट अ स्लर अपॉन का अगर हम मीनिंग को देखें दोस्तों तो क्या कहेंगे, तो सर आप किसी को खराब करने की धब्बा लगा रहे हैं, खराब कर रहे हैं, तो प्रशंसा की बात नहीं है, डैमेज कह देंगे, इंप्रूव नहीं, रिडीम नहीं, ठीक है ना जी। Praise positive, redeem positive, improve positive, damage ही नेगेटिव है, और नेगेटिव मीनिंग के लिए हमने इसका आंसर मार्क कर दिया, ठीक है भाई, हम्म फाइन। अब इंप्रूव्ड के लिए इडियमेटिक एक्सप्रेशन अगर हम कहें तो इसको हम कहते हैं टर्न्ड अ न्यू लीफ, ठीक है ना, एक नया पत्ता खोलना। रिडीम का मतलब क्या होता है, किसी चीज से छुटकारा पाना, ठीक है ना। इसका मतलब होता है सेव्ड वंस स्किन, ठीक है ना, सेव्ड वंस स्किन, अपनी खाल बचाना, यानी कि किसी तरीके के टेंशन टॉर्चर से अपने आप को बचाना, ठीक है। डैमेज का आपको पता ही चल गया है। प्रेज का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है सैंग प्रेजेस, ठीक है ना। तो ये इडियमेटिक इसका एक्सप्रेशन। तो सभी के जो मीनिंग है वो भी मैं बता रहा हूँ, आंसर को डिटेक्ट करने की टेक्निक भी समझिएगा इनका। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो ये क्वेश्चन आपके पेपर में इनसे रिलेटेड मिल जाएगा बच्चों।
आइए भाई क्वेश्चन नंबर 43 परिवार से भी मिल लेते हैं, ठीक है, ध्यान से समझने की कोशिश करते हैं दोस्तों क्या कहता है, ठीक है ना। अब हमारे सामने लिखा हुआ है दोस्तों क्या चीज, their relationship has run into rough weather ever since they fell in love with the same girl. So देखो सिचुएशन क्या है, ये है हमारा एक प्यारा सा दोस्त यो यो, नहीं यो यो नहीं है भाई, आ, आप मेरा नाम ले दोगे। ये है आप लोगों का एक दोस्त अमित, ठीक है जी, और ये है भाई आप खुद, ठीक है, आपका नाम मैंने रख दिया सुमित, ठीक है जी। अब आप दोनों के दोनों प्यार की फूंक मार रहा हूं, ठीक है भाई साहब। अब आप दोनों के दोनों, लड़की बड़ी अनजानी है, सपना है सच है कहानी है, देखो ये पगला चक्कर में पड़ गया, देखो ये पगला चक्कर में पड़ गया, इस लड़की का नाम है मिट्टी, ठीक है भाई। तो अमित भी मिट्टी के चक्कर में आ गया, सुमित भी मिट्टी के चक्कर में आ गया, दोनों गाने गा रहे हैं तेरी मिट्टी में मिल जाऊं, है भाई। तो भाई साहब अब इन दोनों के बीच क्या आ जाएगी, माँ कसम दरार आ जाएगी। तूने मेरे प्यार की तरफ देखा, तूने भी मेरे प्यार की तरफ देखा, तुझे छोड़ूंगा नहीं, चुन चुन के मारूंगा बै। अब इस पंगे को यहां से समझेंगे। इन दोनों अमित सुमित का relation run into rough weather, मौसम बिगड़ गया, हाल खराब हो गया, जब से दे फेल इन लव, प्यार में पड़ गए किसके, सेम गर्ल के। सिचुएशन समझ आ गई बेटा? मेरा सवाल नहीं है, सीपीओ और मेंस का पेपर का सवाल है। पेपर वाला भी जानता है बेटा, दो आशिक एक आशिकी के चक्कर में कैसे डूबते हैं। <laughs> क्वेश्चन का आंसर देखते हैं भाई। हम्म, पहले तो देखते हैं एक्सपीरियंस डिफिकल्टीज, मुसीबतें झेलनी पड़ गई, ठीक है जी। तो एक्सपीरियंस डिफिकल्टीज अपनी जगह ठीक है, फाइन। तो इसी को अगर हम कहें तो ये करेक्ट आंसर होगा। इसी को वेंट थ्रू हेल, ये ऐसे भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। वेंट थ्रू हेल यानी कि नरक से गुजर रहे थे भाई। अब ये प्रेम की पीड़ा है, ये लोग समझ सकते हैं, ठीक है ना, ये प्रेम की पीड़ा है। अगर एक ही, ठीक है ना, ऐसे ही प्रेम के चक्कर में पड़ जाए तो। Brought cool breeze and rains, ठीक है ना, ठंडी हवाएं आई, तूफान आया, नहीं आया, ठीक है जी। इसका मतलब हमें क्या समझ में आता है, ब्रोट रिस्पाइट। इसके लिए क्या कहेंगे, ब्रोट रिस्पाइट। रिस्पाइट का मतलब हमें समझना है रिलीफ, ठीक है, रिलीफ, करेक्ट है बच्चों। बच्चों स्पेलिंग को लेकर ना एक छोटी सी मैराथन आप लोगों के लिए कराई गई है, स्पेलिंग टेस्ट नाम से है वो बच्चों। मेरे YouTube channel English with Gopal Verma पर आप जरूर देखिएगा। स्पेलिंग्स को लेकर बहुत प्यारे प्यारे रूल्स, बहुत अच्छे क्वेश्चंस आपको कराए हैं, उन्हें जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि स्पेलिंग टेस्ट का एक क्वेश्चन गलत हो गया आप मेरिट में बहुत नीचे आ जाएंगे, और ऐसा मैं बिल्कुल नहीं होने दूंगा, ठीक है बच्चे।
आता है become stronger and firmer. Firmer का मतलब क्या होता है? जो अपनी स्थिति से हिलता नहीं है, ठीक है ना, बात समझ रहे हैं। तो इसको अगर पेपर में हम देखेंगे ना तो यहाँ इसकी जगह लिखा हुआ मिलेगा स्टील्ड वन सेल्फ, अपने आप को स्टील का बना लिया, ठीक है ना, steel one self, one self, ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन है बिकम प्लीजेंट एंड कोर्डियल, आपस में दिलों से जुड़ गए, तो सर कोर्डियल का मतलब दिलों से जुड़ गए, तो आप इसे वार्म्ड कह सकते हैं, तो ये अपनी जगह गलत है। वार्म्ड के साथ आप भी लिख लीजिएगा, दिलों से एक दूसरे के साथ जुड़ जाना, ठीक है। बड़ी अच्छी सिचुएशन थी भाई इस क्वेश्चन में तो। हम्म, आइए क्वेश्चन नंबर 44 पर काम करते हैं मेरे प्यारे सच्चे मुच्चे भाइयों। देखो क्या कहता है हमारे सामने, my neighbour's son, neighbour spelling में आपसे पूछा जाता है neighbour. My neighbour's son is very mischievous, बहुत शैतान है। मिसचीवस स्पेलिंग टेस्ट में पूछा जाता है, शैतान है, naughty and always getting in everyone's hair, हर किसी के मामले में लफड़ा खड़ा करता रहता है, ठीक है ना जी, getting everyone's hair, throwing things at them, उनके ऊपर चीजें फेंकता रहता है, ठीक है ना। तो थ्रोविंग समथिंग एट समबडी, ठीक है ना, तो इसका मतलब क्या होता है, थोड़ा सा इसके नजदीक आती है बात एक, giving someone a hard time, किसी को मुश्किल से भरा समय देना, ठीक है ना, किसी के लिए कठिनाइयाँ खड़ी करना। तो सर थोड़ा सा नजदीक था ये इसके। पुलिंग there है, उनकी जुल्फें पकड़ के खींचता है, तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर इसका मतलब हम समझेंगे तो ये समझाता है हमें गेटिंग ऑन समवन्स या वंस नर्व्स, किसी का जीना हराम कर देना, ठीक है, पुलिंग देयर हेयर, ये इसका आंसर हमारे सामने हो गया, ठीक है ना, ये भी नहीं चलेगा। एंटरटेनिंग देम, उनको एंटरटेन कर रहा था, तो सर एंटरटेन करने की अगर हम बात कर रहे हैं तो इसका मतलब हमें समझ में आता है keeping them in stitches. Stitches का मतलब होता है जोड़ने वाला, तो जोड़े रखने की बात हो गई। सर एक्चुअल में इसका मीनिंग हमें समझ में आ रहा है एनोइंग देम, वो उनको सिर्फ परेशान करता था, दुखी करता था, ठीक है जी। तो भाई परेशान करने के लिए पहले भी मैं आपको लिखकर बता चुका हूं, गेटिंग अंडर देयर स्किन, ठीक है जी, जीना ही हराम कर देना, दुखी ही कर देना, ठीक है जी। आइए बच्चों क्वेश्चन 44 पर काम करते हैं। Making the final paper was a really difficult task, बहुत कठिन काम था फाइनल पेपर को बनाना, but by the end of the week, सप्ताह के अंत तक, ठीक है जी, कोई बात नहीं।
I was able to, मैं इस योग्य था, किस योग्य था? Bark up the wrong tree. Bark up the wrong tree का मतलब हमें बहुत अच्छे से पता है बेटा। इसका मतलब क्या होता है? जब आप किसी गलत अप्रोच पर काम करते हैं। चलो रुको, पहले इसके करेक्ट आंसर की बात हम कर लेते हैं। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Bark up the wrong tree, wrap my head around it, cry my eyes out, run out of steam. तो आप कहेंगे wrap my head around it. इसका मतलब क्या हो गया? किसी चीज को ठीक ढंग से समझने की कोशिश करना, ठीक है ना। किसी चीज को समझने की योग्यता को ही हम कहते हैं comprehend it. Hmm, bark up the wrong tree क्यों गलत हुआ? Bark up the wrong tree गलत क्यों हुआ? बता चुका हूं मैं आप लोगों को, गलत अप्रोच। अब आप कहोगे सर ये क्यों ठीक नहीं है? यहां लिखा है ना दोस्तों ये कंजंक्शन, बट को अगर ध्यान से देखेंगे तो बट एक ऐसा कंजंक्शन है जो कंट्रास्ट बताएगा हमारे लिखी हुई बातों में, जो यहां कहा है जो यहां कहा है विरोधी है, ठीक है ना। Making the final paper was a really difficult task, बहुत मुश्किल काम था, लेकिन अब लेकिन का मतलब क्या हुआ? आगे आपने उस काम को कर लिया, तभी तो आप यहां लेकिन कहकर इसकी विरोधी बात कहेंगे। क्राई माई आईज आउट क्यों ठीक नहीं होगा? चलो आप ही लोग इसके बारे में बताना, ठीक है, आप ही इस लोगों, आप ही लोग इसके बारे में बताना, ठीक है ना जी, करेक्ट है। अच्छा भाई, run out of steam, stream ये पहली बार आप सभी के सामने आया है, ठीक है ना। तो ये मैं आप लोगों को बता देता हूं, जिसे हम कहते हैं खो देना, खत्म हो जाना। क्या चीज खत्म हो जाना? खो देना, एनर्जी, ठीक है ना जी, फाइन। तो बेटा जी ये तो रोने से ही संबंधित है, इसमें ज्यादा कुछ और दिक्कत नहीं थी। लूज एनर्जी, एनर्जी खत्म हो गई। एनर्जी खत्म होने का मतलब सोचेंगे कैसे ताकत निकल गई सर, तो मैं कहूंगा बेटा उस इंसान के अंदर मोटिवेशन ही खत्म हो गया, ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर 46 पर आ जाए बच्चों, क्वेश्चन नंबर 46 पर आ जाए बेटा, क्या कहता है, एक एक करके ध्यान से समझते हैं। शुरुआत की बात है, इनिशियली का मतलब बिल्कुल शुरुआत में। I thought I could participate in the international scholars contest, but when I saw a preparatory material I miss the boat. ध्यान से समझना, शुरुआत में मैंने सोचा था कि मैं पार्टिसिपेट कर सकता था इंटरनेशनल स्कॉलर्स कंटेस्ट में, लेकिन सर यहां से बट शुरू हुआ, लेकिन कॉन्ट्रडिक्शन है। जब मैंने प्रिपरेटरी मटेरियल को ध्यान से देखा, प्रिपरेटरी मटेरियल होता है क्या, समझो इसको ध्यान से। आप हमारा किसी भी सिलेक्शन बैच को जब ज्वाइन करते हो, आपको जितना भी पीडीएफ कंटेंट दिया जाता है, आपको जितना भी यूट्यूब पर वीडियोस दी जाती हैं, ये सब आपका क्या है, प्रिपरेटरी मटेरियल है, ठीक है ना जी। ये तैयारी करने वाला मटेरियल है जिसके आधार पर आप तैयारी करते हैं। तो उसको देखकर मुझे क्या फील हुआ, मिस the boat, बता चुका हूं इस चीज के बारे में बच्चों, आप कमेंट्स में इसका आंसर मुझे बता सकते हैं, ठीक है। You missed the opportunity, hit the bull's eye. Hit the bull's eye का मतलब क्या होता है, जब आपने सक्सेस को अचीव कर लिया है, अचीव्ड सक्सेस।
अब आप कहोगे सर अचीव्ड सक्सेस गलत हो गया, क्यों? क्योंकि यहाँ तो वो बेचारा हताश होने की बात कर रहा है। गॉट कोल्ड फीट, यही करेक्ट आंसर होगा। गॉट कोल्ड फीट का मतलब हमें समझ आता है वो इंसान ठंडा पड़ गया, उस इंसान का जोश ठंडा हो गया, वो इंसान घबरा गया। He lost control and he lost confidence, confidence ही डगमगा गया, इतना सारा कैसे पढ़े, है ना भाई। मेड अ सीन, सर उसने ड्रामा कर दिया। मेड अ सीन का मतलब होता है जब किसी का कोई ड्रामा हो जाता है ना, यानी कि तमाशा करना। हम्म, क्रिएटेड अ पब्लिक सीन, ठीक है ना, इसी को हम हिंदी में कहते हैं तमाशा करना या तमाशा खड़ा हो जाना, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 47 आपके इंतजार में है मेरे बच्चों, आइए जी। दैट स्टूडेंट ऑफ योर्स, आपका वो स्टूडेंट हैज सच साउंड वैल्यूज। देखो अगर हम किसी नाउन से पहले साउंड की बात करते हैं तो इसका मतलब होता है हेल्दी, ठीक है जी, फाइन। हेल्दी वैल्यूज हैं उस इंसान की, मतलब बहुत ही अच्छा सोच रखता है। शी इज इंडीड अ, क्या कहेंगे आप, रेयर बर्ड, बिल्कुल सही जवाब होगा। अद्भुत पक्षी, यहाँ रेयर बर्ड का मतलब हमें समझ में आता है वो इंसान अपने आप में यूनिक है, ठीक है। बैरल ऑफ लाफ्स, यानी कि जो अपने आप में फनी है, जिसको देखकर सब लोगों को हंसी छूटती है। सर हंसी की बात यहाँ पर वैलिड नहीं थी। Pain in the neck, pain in the neck का मतलब क्या होता है, जो आपको एनॉय करे, ठीक है, एनोइंग। गर्दन में दर्द होने से एक इंसान काम नहीं कर पाता, एनोइंग हो जाता है। Pot calling the kettle black, है ना, जो दूसरे को बुरा कहे, ठीक है ना जी, जो दूसरे को क्या करे, बुरा कहे, ठीक है, तो ऐसा इंसान बिल्कुल ठीक नहीं है जो दूसरे को बुरा कहे, ठीक है। तो इस सेंटेंस के अकॉर्डिंग रेयर बर्ड यानी कि वो इंसान यूनिक है जिसके पास अपनी मोरल वैल्यूज गजब की ही है। सीजीएल मेंस का क्वेश्चन है, I could make out that. Make out का मतलब क्या होता है, किसी चीज का अर्थ समझना, ठीक है भाई। इसके दो अर्थ हैं, कमेंट सेक्शन में मुझे आंसर दीजिएगा, ठीक है बच्चे। I could make out that the conversation was leading to a fight. Conversation का क्या परिणाम निकल रहा था, हमें लेकर जा रहा था झगड़े की ओर ये कॉन्वर्सेशन, इसलिए मैंने इसे क्या कर दिया, made a song and a dance, है जी। Made a song and a dance का मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या होता है, मैंने इसका क्या कर दिया, मेड अ फस। फस भी वही पिछले सवाल का जवाब बनाता है, यानी कि मैंने तमाशा कर दिया, ठीक है ना। Killed two birds with a stone, यानी कि एक ही जरिए से दो काम निपटा दिए, है ना। इसका मतलब अगर हम इसको सामान्य भाषा में समझें तो ये ड्यूअल अचीवमेंट की बात करते हैं, एक तीर से दो शिकार कर दिए। कट कॉर्नर्स का मतलब क्या होता है? कट कॉर्नर्स का मतलब होता है शॉर्टकट, छोटा रास्ता पकड़ लिया, ठीक है ना। इसका मतलब टुक शॉर्टकट्स। टुक शॉर्टकट्स किस लिए लिए जाते हैं? जो काम को आसान बना दे और चीप कर दे। आप कहेंगे सर जब दिखा ना कि अब झगड़ा होने वाला है, झगड़े की ओर हमारी बात बढ़ रही है, तो मैंने क्या किया, मैंने उस बात को शुरुआत में ही खत्म कर दिया, यानी कि I stopped it early, शुरुआत में ही इस बात को खत्म कर दिया। आइए बच्चा पार्टी अगले सवाल पर काम करते हैं। अगला सवाल बेहद खूबसूरत आप सभी के सामने। When Anshul told everyone, जब अंशुल ने सभी को बताया that he had resigned his job, उसने अपनी जॉब त्याग दी है। All the members in the family were at their wits end, इसका मतलब सभी सीरियस हो गए, बहुत गुस्सा हो गए। क्वाइट परप्लेक्स्ड, परप्लेक्स्ड का मतलब क्या होता है? पजल्ड, सब कंफ्यूज हो गए, यार ये करना क्या चाहता है जीवन में। एब्सोल्युटली सेटिस्फाइड, ठीक है, पूरी तरीके से संतुष्ट हो गए, ठीक है। अब एब्सोल्युटली सेटिस्फाइड के लिए हम कहते हैं ओवर द मून। सुना है ना वो गाना आप लोगों ने, आज मैं ऊपर आसमां नीचे, आज मैं आगे जमाना है पीछे, यानी कि बहुत ज्यादा संतुष्ट होते हैं जीवन में, तब आप इस तरीके का इडियमेटिक एक्सप्रेशन बोलने का काम करते हैं, ठीक है जी, फाइन। अगर हम बात करते हैं सर बहुत गुस्सा, तो इसको आप कहते हैं बॉइलिंग मैड, यानी कि इतना उबल गया है दिमाग कि पागल होने वाले हैं हम, ठीक है जी, सेट हो गया बॉस, ठीक है। और वेरी सीरियस को बताने के लिए आप यूज करते हैं डेड सीरियस। अब यहां पर डेड का मतलब अगर कोई पूछे तो डेड का मतलब होता है टोटली, ठीक है ना जी, या एग्जॉस्टेड, ठीक है जी, फाइन, एग्जॉस्टेड। अगर आप एक वाक्य का जवाब मुझे कमेंट सेक्शन में दे दें, मेरा दिल खुश हो जाएगा। आप कहें माय फोन इज डेड, आप इसका अर्थ मुझे बताइए क्या है डेड शब्द का यहां पर अर्थ, ठीक है दोस्तों। चलिए बच्चा पार्टी अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दिस इज स्ट्रिक्टली, मतलब कठोर तरीके से, दिस इज स्ट्रिक्टली, आगे लिखा है but some changes are going to happen in the company in the near future. आने वाले वक्त में, भविष्य में कुछ परिवर्तन कंपनी में क्या है, होने ही वाले हैं, ठीक है ना जी। तो दिस इज स्ट्रिक्टली, लेकिन यहां लेकिन को जरूर याद रखिएगा। तो जो भी यहां कहा है परिवर्तन हो रहे हैं, तो परिवर्तन क्यों हो रहे हैं, यानी कि जो एग्जिस्टिंग हमारे सामने चीजें हैं वो सही नहीं है, ठीक है ना। तो ऑफ द रेल्स का मतलब क्या समझ में आया?
ऑफ द रेल्स का मतलब हमें समझ में आ रहा है आउट ऑफ कंट्रोल। तो सर आउट ऑफ कंट्रोल की बात यहाँ पर चल सकती है, कोई दिक्कत नहीं। ऑफ द की, की का मतलब सोल्यूशन होता है बेटा, ठीक है ना। इसका मतलब जो हमारे सामने क्या है, आउट ऑफ ट्यून, यानी कि लोगों की आपस में लय नहीं बन पा रही है। ऑफ द मार्क, निशाने से हटकर, ठीक है ना जी। इसका मतलब क्या है अपने आप में, समथिंग दैट इज इनएक्यूरेट। और यहाँ off the record, off the record का मतलब हमें क्या समझ में आया, ऑफ द रिकॉर्ड का मतलब समझ में आता है समथिंग दैट इज कॉन्फिडेंशियल, ठीक है ना, something that is no more confidential, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ऐसा है, दिस इज स्ट्रिक्टली क्या कहेंगे, but some changes are going to happen in the company in the near future, ठीक है। तो off the rails out of control कहता है, off the key out of time कहता है हमारे सामने लिखा हुआ, ठीक है जी। आगे हमारे सामने सर ये टाइम नहीं है, ट्यून है, ट्यून, ठीक है ना जी। ऑफ द मार्क इनएक्यूरेट और off the record no more confidential. तो कंपनी में सुधार तब आता है जब कंट्रोल से बाहर हो जाए चीजें, ऐसा भी नहीं है। जब आपस में लय नहीं मिल रही, ऐसा भी नहीं है, ठीक है, क्योंकि दोनों लगभग एक जैसी ही मीनिंग को बताते हैं। कोई चीज़ एक्यूरेट नहीं है तो इसका मतलब कंट्रोल से बाहर है, कुल मिलाकर ये भी वही है। सर ये हमारे सामने बिल्कुल अद्भुत है जो मीनिंग को जस्टिफाई करता है कि अगर चीज़ें ऑफ द रिकॉर्ड चल रही हैं, कॉन्फिडेंशियल नहीं है, सारी कंपनी की जो पर्सनल बातें हैं वो पब्लिक हैं, ठीक है, तो इसका मतलब हमें यहाँ पर कुछ नए चेंजेस लाने होंगे कंपनी में, ठीक है जी। मेरे प्यारे दोस्तों आज की बात यहीं तक हम रखेंगे। इसको अच्छे से पढ़कर रिवाइज करके सारी चीज़ों को एक बार अपने हाथों से ज़रूर लिखिएगा और मस्ती के साथ रिवाइज कीजिएगा। आप सभी बच्चों को अगर ये प्यार प्रेम ये मेहनत अच्छी लग रही है, वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा उन सभी बच्चों तक जो अब भी नहीं जागे हैं, लेकिन हो सकता है किसी एक क्लास को देखकर उनका कॉन्फिडेंस इंप्रूव हो और वो अपने लक्ष्य की ओर बढ़ सकें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच। फिर मुलाकात करते हैं अगली क्लास में। मस्त रहिएगा, पढ़ते रहिएगा।